नवसकार तो जैसे कि आप लोगों को बता है अब है कि बात कर रहे हैं लूज्सेंट सामानिजान के बारे तो इसमें लोग क्या क्या देख चुके अभी थे हैं Amos Chfach लोग इतिहास विशह सूची में बात कर चुके थे इतिहास को देख आपलो है विस्व का बोगोल और भारत का भूगोल गवह लेख चुकत हैं और भेहरत का समीधान वान बात करते हैं लोग करते हैं में भारतीर अर्थ्वेष्था की बारे हैं ओगां को आपको बराे हैं में आधल कि होगा प्रिष्था खोलब शॉत श्थॉते खणड उनन। इसके सीशक क्या वाख क्या ए तो भारती अर्थ विशच्था की विशेस्ता है राश्टी याए भारत में नियोजन, भारत की नई यार्थिक नीथिए भारत की वित्व्यूंस्ता, भारत में किर्सि उद्देव और अंतराश्टी है व्यापार, तो अब både है सबस् से पह पीछडी है लेकिन अब यही यह गरीबी के दुस्ट्रक से बाहर है यहां कुल कार्शी जन्सक्या का लगभा 22 पिती सथा आज भी किरसी में लगा हुए है जब कि सकल गहने लिए लिए उत्पाथ में किरसी का हिकुदान किरसी चेत की उप्रोक्त है इस्तिती एक भी आप भी संतोष जिनक नहीं है फिर भी आजादी के बाद इसमें परयाप सुधार हुआ है सुतंतिता पश्चात देश की आल्थिक आधार हुए आधार हुए सजपैशना भी अतिस ससक्त तथा मजबूत हुए है मात्राक्मत दिरिष्टी से भी देश की अध्वश्चा में काफिस्तार हुआ है भारत की अध्वश्चा के विभिन पहलों की विश्चाओं को निम्रे बिन्दूओं में अलग-अलग बिस्तुत किया जा रहा हुए भारत भारत ये अध्विवस्ता ग्राविंट तथा किरसी पर आदाने तर्विवस्ता है स्तुत्र तथा के सत्तर सालवाद साड़ साल दीगए लेकिन सत्तर सालवाद वार। किती सथ किसी किसी स्रों किसी चτιत्र में लगी वhay है किरसी चेत्र में लगी हुए वह कीद्दर ये त्था राष्टी यह में मिस्रित अर्थविष्था का रते नीजी छेत का तत्ता सारुजनिक छेत का सहस्त। भारत ने अपने 17 75काल में मिस्रित अर्थविष्था गौत पनाया। ताहिक इसका समाजवादी लच्ट पूरा हो सके। अपने सपूर योजना काल में लग सरकार ने लगबग 45 पूंजी सार्जन एक छित्रों में निवेश किया ततस्त आर्थीक नियोजन के माद्धम से इसे गति दी जाती रही परंतु उत्पादन के सुरोतों और साधनों पर आज भी निजी छित्काई वर्चस्त है उदारीकरण के परच्छात भारती अर्द्विस्त्य पूंजी वादी अर्द्व मु कूस्त है भारती अर्द्विस्त्य प्रूल दीनीले कि तथा पिती व्यक्ति आए इस तर बहुत नीचा है तो विश्व विकास रिपोर्ट 2010 के अनुशार है तो यह आकड़े पुराने होगे हैं अब कोई मतलब नहीं है कि अजाधी 16 सक्वाद भारत की भारत देश में रिधन्ता रेका से नीचे जन संख्या भारत बहुत जैन्धा है इसलिए भी विस्व विकास रिपोर्ट से रिपोर्ट के अंशार विस्व रिधन लोगों की संख्या सभादिक भारत में यहीं बात कर लेते हैं हम लों बिजरो यौह भी मतलब छोड़ देते हैं भारत की राष्टि इजंडे में करेंट में वालू चल जाएगी जो नए आकड़े आए हुए तो पुराने आकड़ों का कोई मतलब भी नहीं है इसलिए छोड़ देते हैं भारत की राष्टी आयो भारत की राष्टी आयो और पिती वेक्ति आयो कि गड़ना का पित्थम फ्रयास दादा भाई नोरोजी ने कि अटारा सुर्शट से ऐसेट मैं तो यदि राखिये भारत बारत की राष्टी आयो और पिती वेक्ति आयो कि गड़ना का पित्थम त्रयास दादभाई नोरोजी ने इस देषा में पित्रम अधिकारिक प्याष्व अडिक्रक्रमिक्ति हे अंड़े नौरो कुंधा आएर इस उंड़ुकाइड , ET 006 तू बताया scholarship अंड़े ध्यूर्व कुर्व इस बादार में की। पितिव्यक्ति हें इन दोर्ती अंड़ी। द्वारा किया गये राष्टि आय की गढ़ना के लिए उत्पाद पदिती आय पदिती दोनों का सारा लिया जाता है उत्पाद पदिती इसके तहट माल और सिवाओं के स्थुद्ध मूल दिधि का अकलिंग किया जाता है इसका पयुक्रिसी वान की पसुपालन खटन वो किया जाता है इसका पयोग परिवाल थिसाशन व्यापार जैसे सेवाप विदाता की दीप उख लग करने के लिए के भारत में सांकिकी वेवाग के अंतरगत केंद्री सांकिकी संगठन राष्टि आय के आंकलन के लिए उत्तरदाई है इसका और राष्टिय पिदिदर सिदात पर अर्दविफ्था द्वारा पूरे वर्ष के द्वारा उत्पादित अंतिम बस्तुओं वसेवाओं के सुद्ध मूल लेकि योग से होता है इसमें विदेशों से अर्जित सुद्ध आय भी सामिल होती है राष्टियय घिये हुए समय में किसी अर्ज विष्था की उत्पादत अस्ति हुथ कुछ कि एब बहरत में राष्टीयाय वित्तिय जिए वस, 1 अपरेल से 31 मार्श है。 अब बात करते हैं राष्टीयायाय की यह क्लियआय की आउदार न शकल राष्टीय उत्पात N今 जिएन पी सकल राष्टिय उत्पात. इसे देखते हैं किसी देश में के नाग्रेकों द्वारा दी हुई समयावदी में सामान नता एक बित्ती है वसमें उतपादित कुल अंतिम बस्तु हों तता सेवाओं का मुले मूल सकलराक़्िये उतपाद कहलाती है इसमें देशबासियों द्वारा देश के बार उत्पादित बस्तूं को भी संबलिक किया जाता है जी एनपी को ग्याद करने के लिए देश के नागरेकों को विदेशों से प्राप्त हुई आये को सकल घरलू उत्पाद में जोड़ देना चाहिए इसी के प्रिकार के देश इसी बिगार देश के अंदर विदेशियों द्वारा उत्पादित आये को सकल घरलू उत्पाद में से घटा दिया जाना चाहिए इसे निमने समीकन द्वारा दर्साया जा सकता है जी एन पी शकल घरे लूट शकल राश्टियों पार बराबर जी डी पी पिलस एक्स माइनस एंप तो एक्स के आए ये एक्स से विदेशियों से प्राफ्ट आये और एम है विदेशियों की आये जो भारत में होती है एक्स देशियों द्वारा विदेशों में अर्जित आये और एम विदेशियों द्वारा देश में अर्जित आये उपक्त समिकर से यदि एक्स बराबर एम तो जी एन पी बराबर जी डी पी होगा क्योंकि देस वासियों द्वारा बीदेसों में अरजेता है, बराबर वो बीदेसियों द्वारा देसमें अरजेता है, तो बराबर हो जाएगी, Chairman P- GDP नफटा हो जाएगी, इसलिए पिकार बंद ंरब अर्थ व्यवस्ता के अंदर एक्स माइनसे म बराबर जीरों, तो वही तो वहां भी GNP वरावन GDP होगा सकल घहरेलू उत्पाद अथवा GDP देश की सीमा के अंदर किसी दी हुई सवायोदी में उत्पादित अंतिम बस्तुओं तता सेवाओं का कुल मौतरिक मूल होती है GNP में GDP का केवल वही भाग समलित किया जाता है जो देश के नागरेकों की उत्पाद है सेवाओं का परड़ाम है भारत के सकल घहरेलू उत्पाद में सबस्यादित की उगदान सेवाचित का है दूसरे स्थान पर उद्देव और तीसरे स्थान पर है किर्शी का भारत के सकेलू घरेल उत्पाद में सरवाद के उदानमा राष्ट का है सुद्धराष्टी यह आ है NPP की बात करें तो सुद्धराष्टी यह उत्पाद ग्याद करने के लिए फूंजी स्टॉप की खपत मूल हरास को गटाना होता है NPP, NNP बराबर GNP माइनस मूल रास्ट NPP की गड़ना दो पिकार से की जाती है पित्व बस्तुओं तथा सेवाओं की बाजार कीमतों पर तथा दुतिये कुल उत्पादन की उत्पादन साधन लागत के रूम में जब NNP कबूल लेंकन अत्पामाप साधन लागत पर किया जाता है तो उसे राश्टी आय की नाम से जाना जाता है इसे ग्याद करने की बाजार मूल पर आंकले सुद्ध राश्टी उत्पाद में से सुद्ध आपत्यक्ष करों कुगा पायना होता है इस प्रिकार से ग्याद मूल ही राश्टी आय कहलाती है राश्टी आय राश्टी आय बाजार कीमत पर NNP माइनस आपत्यक्ष कर प्लस सब्सेटी जोड़ देते है भारत में राश्टी आय के अनमान के आंकले केंदिये सांकी की संगठन जारी करता है कि अनमान के प्राप्त होने वाली आय जैसे निम्नसूश से ग्याद करते हैं राश्टी आय माइनस नेगमों का आवित्रित लावांस माइनस नेगम का माइनस सामाजिक सुरक्षा योजिना के लिए किये गये हम भुकताण फिलस सरकारी हस्तांतरल्स मुखताण फिलस ग्यावारिक हस्तांतरल्स मुखताण नोट किसी भी देश की आति करिगास का सर्व से सुच पिति व्यक्ति आयोदेगे अब बात करते हैं लोग आर्थिक नियोजन की बारे में आर्थिक आयोजन वह पिक्रिया है जिसके अंतरकत पूर्व निर्धारत उद्देशों की पूर्ति एक्तु सीमित प्राक्तिक संसाधनों का कुसलतम उप्यों किया जाता है। भारत में आर्थिक आयोजन की निर्धारित उद्देश हैं आर्थिक संप्रिति, आर्थिक पस्वाजिक आस्मानता को दूर करना, गरीभी कानेवारण तथा रोजगार के अवसर में भिद्दी। भारत में आल्थिक आयोजिन संबंदी फिस्ताओ सरप्तम 1934 में विस्विसरया की पुस्तक फिलांड एकोनोमी फोर इंडिया तो याद रखी हैं दो बाते हैं भारत में आल्थिक आयोजिन संबंदी फिस्ताओ सरप्तम 1934 में किसने रखा विस्विसरया सुरया और इनकी किता तो तुम बंबैय योजना आरतिक आयोजन से समस्बंदीत था उननीसों सेहतालिस में पंडिक नहरूं की अधिक्षता में आरतिक नियोजन समिती की गटित हुई, बाद में इसी समिती की सिफारिश पर 15 मार्च 1950 में योजनायुक का गठन किया गया, यह एक गैर सम्मीधान सामवेधिक तथा परामर्स दात्री निकाय रूप में थी, भारत के पिधान मंत्री इसके पदैन अध्यक्ष होते थे, भारत की पह परी 2015 से योजनायुक की जगए नीदी आयोगा चुका है, ठीक, तो योजनायुक को खतम कर दिया गया, योजनाय की कविश्थ अपना हुई, 15 मार्च 1950 को, भारत में कुल 12 पंचवरसी योजनाय रही है, ठीक, तो पंचवरसी योजनायों देखते हैं, वो लक्ष और उपर दिया उनकी, तो पहली रही है, उनीस सो इंक्याव से चाठ्पंतर, इसमें वार्चिक विद्धिदर थी, कितनी? एक दसमलाव दो, ओपलाव कितनी वी? तीन दसमलाव चैपतिसा, दूसरी थी, 56 से एक सट तर, इसमें इसमें दो दसमलाव पांच विद्धिसा बार्चिक रखी गई थी, 4.1 पितिसा उपलाद वी? तीसरी, 1961 से 1966 तर, इसमें पांच विद्धिसा रखी गई थी, और दो दसमलाव पांच विद्धिसा ब्राप्त हुई थी, चौत्री, 1999 से चौत्र तर, पांच विद्धिसा रखी गई थी, और तीन दसमलाव पितिसा ब्राप्त चैकंडी असी से पचासी थो sons थो दो कित si-that both possible the तेशलओ चाहती सघ्राफ विदी साथby 29수το pachasi-son avert eldac for the single one from principle right? 0.80 माघ किती हूं फराफ किती हमारी इतानीज सो बोल्ते 2002 से माणवै शेन थान तर्क पांथ श्मिलाव च्यरकी गिती ऊच्य lectures सब्सक्राइब जेकर दस्बाइब अच्छा रखी गिए चलिये दोजार साथ से दोजार से तो दोजार पिदिस रखेगी और पहसा जार साथ नौ पिती सट रखी गई ती अच्छा डी एच गयारं नवी चली है त्वी चलिए प्रप कित्री भी थी साथ दसम्लओं नो पितीशत्, याद रखिए, नो पितीशत्र रखी गई थी, और बास्तरव में उप्लाव कित्रीशत्, ठीक, और बारहहे की बता देखी बता देख, जनता सरकार्वार यहांता अजिनाएं संत्री इंग दिए सब्सक्राइब म profits वारोविंत बनीग वार्से कि उनीजोनाइद कर देंख बान्यासा इन mm यह श्यावन दोद द आन्यासि़ एं। दोद दोद करते ऐने में जनता सरकार्म ने अनलिक नदुकिशलाइं पर है 1980 में कांग्रे सरकार ने इसे रोपकर 1980 में 65 योजना लागु की थी अब बात करते हैं पितंग पंचवर्सी योजना सफल योजना रही तथा इसका लक्ष से आंगे तीन फंद्ध में 66 विकास दर हासल की गई थी इस योजना के दोरार राष्टी आये 18 पिती विक्ती आये 11 पिती सत में कुल बिद्धी हुई इस योजना काल में सार्विजने कुद्यों के विकास की उबेशा की गई तथा इस म शाहात में माचे श इदिसंत्क कषग की गई दुतीय पंच कर barbecue इउचना की बात करें दुतीय पंच कर सी हुईना झभार्ण से Natural चली यहीं उजना पीसी महाल नोविस, मोडल पर आदा रिती, पहली किस पर आदा रिती, पिथम पचवाल सी युजिना आदा रिती, हेरोड डोमर मोडल पर आदा रिती, दूसरी थी, पीसी महाल नोविस, महाल नविस, मोडल पर आदा रित, इसका मुख कुद्धिश्ता समाजवादी, समाज क की स्थापना करना इस सेयोजिना में देश्ट के जीवन इस्तर को मुचा उठाने के लिए पांच बसों में राष्टी याय में पच्चीस पितीसद की बिंदी करने का लक्ष निर्दारित किया गया था इसमें भारी उद्देव खनेजों को उच्छ प्रात्मकता दी तथा इ प्रात्मकता यातायात मसंचार को दिया गया था जिस पर 28-38 सी ब्यार की गई थी अनेक महत्तमूर उद्देव लगे इसी में दुतिय पंच बरसी उजिना में दुर्गापुर विलाई राओके राफ इस्पातकार खने इसी उजिना के द्वारान लगाए गये थी प्रतित कि यह पंच बरसी उजिना यह कब से कब तक के लिए उन्डी सरिक्सर से चैसर तक तो याद रखिए इससे उजिना का उद्देश्थ आरत्म विवस्था को आत्म निर्भर बनाना तथा सुर्था इस उर्ध अवस्था में पहुंचाना था यहां विजिना अपने लग्चक से 5.6 पिती सब की बिद्धिदर्ण को प्राप्त करने में सब आसफल रही तथा 2.5 पिती वर्स की बिद्धिदर्ण की प्राप्त कर सकी ती इस उजिना में किर्थी तथा उद्देव दोनों को प्राप्त में ता दी गई ती इस से उजिना की ऐसा पन्ता को मुक कालन भार पाकिस कहें उत्रुगा कर और सुखा भी पड़ी थे रेत ये उन्हा आयो ये उन्हा आउकास तो ये उन्मीश चासर से शरसर और शर्षय से अर्षय से उन्हार तर दो भात इस सौदी में तीन बार से की उनाय परियार के इस अउकास अवडी में केस्टी तरह संवद्ग छेंट टेंड़ और उद्यवर को समान प्रात्म प्राह्मेक तक लिए ईजोरी नौ काया प्रबर ś hem करनाघ भारत पाकाल सूछ गल संसाधनों की मूल संसाधनों की कमी मूल म lesselle नाघ्च Formula पंचवर्शी उजना, 79 से 74 दर इस योजना का मुख खुद्देश्था, इस्थायत के साथ विकास तथा आर्थिक आत्म निर्वर्था की प्राप्ति ये स्योजना में समाजबादी समाज की इस्थाफना को और विश्य सरूप से लच्छित किया गया, यह योजना अपने प्राप्ता का कारण मोसम की तिदिकूलता तथा वगलादेश से सर्णाथियों का आगमुन था, तर आई पांचवी पंचवर्शी उजना, यह उन्वी सचवात्तर से 74 था, इस योजना का मुख उदेश गरीवी उन्वुलन था, तथा आत्म निर्वाथा की प्राक्ति था योजना में सर्वादिक इस्थायत लाने को कुछ प्रात्मिक्ता दी गई, इस योजना में 203 कार्क्रम 1975 की सुरुगात होई, योजना के दौरान विकास लक्ष क्यारम में 5.5% बारसिक बिद्धिर रखी गई थी, पंदु बाद में से संसोधित कर 4.5% बारसिक कर दी गई इस योजना में पहले बार गरीबी तथा बेरोजगारी पर ध्यान दिया गया, योजना में सर्वोच प्रात्मिक्ता किरिशी को दी गई तत्पासाथ उंदेव बाथखनेजों को उच्छित को दी गई, यह योजना सामनुता सफल रहिए, परन्तु गरीबी तथा बेरोज वर्षी युजना उन्नीस से पचासी तक चली इस युजना का क्यारम प्रोलिंग फिलान उन्नीस ओठतर से तेरासी जो जन्ता सरकार द्वारा बनाई गई तीस को समाप्त करने की इस युजना का मोकुद्देश गरीवी उन्यूलन और रोजगार में बिद्धी था पहली बा गया पात लक्ष पात दसंबू दो सरक वासिक जी दर रखा गया है तथा सपन्था पूरीवाक पात दस भीटीव सरक वासिक डिधियक ए अ क्ट उच्च के दॉरारल श्यमनभी गरामेड़ मिकसा कारख करम ऐसे महद्पोन कारख करम शुरूं किये अज़रा साथ वी साथव रोजिगार की अधिका उसर जूटाना साम एवब नियाय पर आधार सामाजिक पेडाली की स्थापना सामाजिक एवब आर्थिक आसमन्ताओं को प्रभावी रूप से कम करना तथा देश देशी तक्नीकी विकास के लिए सुरुद्र आधार तेजार करना योजना में गहर सकल पाद में करना तार स्थीय विद्धिदर का रंख्छ रखा गया था जबकी वासिवट विद्धिदर हुई पाद दसमलगा भासिक रही अताहर सफल योजना थी प्रास्ति व girii utilis कि न हुजना में जवाहर रोजगारी हुजना जैसी मत्पूर्ण रोजगार प्रकारिकम प्राणव की गए अगे बात करते हैं आठ भी पंचवरशी हुजना तो यह उनीस सो बानुवे से संताववे तक चली इसी हुजना में सर्वोज प्रात्मिकता मानोसंसाधन विकास मानोसंसाधन का विकास को दी अर्थार रोजगार सिक्षा जनस्वास्त को दिया गया इसके अध्रिक्त आधार भू ढाचे का प्राप्थी के अंतक लगवत पूर रोजगार की प्राप्ति को मुखलक्ष बनाएगे यह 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 उना सफल यह जिना नहीं पात दसमलोव 6.320 बिद्धिदर के लक्ष से जादा 6.720 बिद्धिदर त्राप्त की गई इसके तह इसकाल में प्रिदार मंत्री रोजगार युजना उनिस्व सर्त्राइन में सुरुगा तो ही इसकी 15 वर्षी यह योजना कौन सी है 95 वर्षी यहुजना मि नौभी पंच वर्षी युजना इस योजना की यौदी में सकल गरेल उत्वात की वासिक विद्धी दर कलक 6.5 की तीसर रखा गया, जबकि उपलक दी माद 5.5 की तीसर वासिक विद्धी की रही, इस पेकार यह योजना आसफल रही, नौभी योजना आसफंता की पीछे अंतराष्टिय मंदी जैसे कारक को ज इमिदार माना गया, चेत्तिय संतुलन जैसे मुद्धे को भी इसे उजना में विसे इससता मिला, पुरे नौभी परसी योजना में आत्म, निरभरता प्राप्त करने के लिए, ब्रा आत्म, प्रात्मिक तक रव्मनिम्लिक चेत्रों को चुना गया, भुक्तान संतुलन सु नक केवल बढ़ने से रोगना उसमें कमी भी लाना खात द्यान में खात द्यानों में आत्म निर्वर्था प्राप्त करना प्रोध दुगी किये आत्म निर्था निर्वर्था प्राप्त करना जड़ी बूटियों और औस्दियों मूल के पेड़ पोदों से प्राक्तिक संसादनों का समच्छत उप्पयों करना दसवी पंचवर्षी योजना 22-27 के बीच रही दसवी पंचवर्षी योजना का मुखुदेश देश में गरीवी बेरोजगारी समाप्त करना अंगले दसवर्षों के पिति में पिति वेप्ति आय दुबनी करना योजना अबदी में सकल गयारी उत्पाद में बारसिक बिद्धी आठ पिति कर लक्ष रखा गया योजना के दौरान पिति वर्ष सांदस उनलाव पांच अरफ डॉलर की पित्यक्ष विदेशी निभेश क लक्ष रखा गया योजना अबदी में पांच करोंग रूपे के आउसरों का सेजन करना लक्ष रखा गया इसके अत्रिक्त संदोहजार साथ अर्थात योजना के अंतर साख छर्दा बच्चत्परपिति विद्धी साथ सिशिव मित्ति पर पेंतालीस पिति हजार इस्तिकम करने का लग्ष रखा गया था एक तरह है ग्यारवी पंचवरशी योजना तो इसमें बता देती हैं आपकों को तो ग्यारवी पंचवरशी योजना रही 2007 से 2012 तक इसके मुख्य तथ बता दीते हैं जितने हैं यह योजना तीम बितर और अधिक समावी थी विकास की एक व्य 2007 सिस्व हुई थी इसके मुख्य तक थी कुछ बता देती हैं ती बित्तर और अधिक समावी थी विकास इसकी प्रात में तश्यत्ती तीम तम एबं समावी थी विकास कि तरह पंच बारवी पंचवरशी योजना कि बारवी पंचवरशी योजना तो उसमें बता दें आक्को वो 2012 से 2017 कर रही योजना आयुक का पत्त्त तीम धारणिये और अधिक समावी थी विकास इसका मुख लक्ष था कि बारवी पंचवरशी योजना का उसी सक्था तीम धारणिये अधिक समावी सी लक्ष थी अब बात कर लिए यहीं कुछ गरीवी तथा वे रोजगारी पूलन से संबंदित योजना है तथा उनकी प्यारम बर्श तो मरू भूमी विकास काईग्रम उनिस सट अस्तर अस्त ड्वार द्वाक्राह उनिस सब्यास्यमें जबाहर रोजगार योजना उनिसननननाउन नेहरू रोजगार दस लाख कुगाया योजना उनिसट आस जैबाट्याक आवास योजनाइए 1966 पीधर्वलोंत्री रोजगार योजना 1933 रोजगार stamp श्वासन योजणा 1909, श्वड जैनती शहरी रोजगार योजणा 1997, श्वड जैनती ग्राम स्वर intéressant योजणा योजणा 1997, जवाहर ग्राम सब्रिंधी 10 sen 1999, पुलीजदारो मंत्री ग्राम 1.10 योजणा 2000. संद संद दोफ़ार समय दोफ़ा यह नहीं फॉटा यूजना मेंठी भिवा यूजना यूजना जन शरी भीवा यूजना में में अन्ति भृष़् एक पासर भीवा यूजना 2001-2002 में, जीब जेपी रोजगार गारंटी योजना, 2002-2003 में, भारत निन्वार कार्पिरम, 2005-2006 में, राष्टिय गरामीड रोजगार गारंटी कार्पिरम, यह उगा 2006 में, अब आत परते हैं, राष्टिय गरामीड रोजगार गारंटी अधिनियम नरहीगा के बारे, ते द एट नेशनल रूड लग एम्प्लाइमेंट गारटी अगनियों सेप्टमब्र दोगेजार पांच में नीती निर्वाता जयाड एच गल्जीयों के अर्श्तिसास्ती थे क्रियार में गिरामी ड्विकास मत्राले द्वारा लागु शुरू में यह उजिना सटाई राज्यों के दोसो जिलों में लागु किये लेकिन अप्रेल दो यार आठ से यह 614 मतलब पूरे वारत में लागु किये विलाए संपूर गिराम रोजगार रही हो जिना काम के लिए सब्सक्राइब कराना इसमें सब्सक्राइब करने पर भी रोजगारी बंता देना होगा कार इस तर पर वित्ती होने पर 25,000 रुपे दीजा जाते थे कार की योधी थी साथ गंटे और सब्सक्राइब नहीं होगी कार इस तल घर से 5 किलो मेटर की वीशतर होगा दूर होने पर 10,30 सथ अत्रिक्तमज दोडि देनी होगी काम पाने का अधिकार कानूनी अधिकार है याद रखना काम पाने का दिकार है ये कानूनी अधिकार है नरेगा का नाम 2 अक्टूबर 2009 को परिवर्थेत करके मनिऊलेगा महत्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना कर लिया था अप बात करते हूँ भारती ये आयोजना से संब्धित महत्पूर्तत देली थे भारत में युविन्ना निर्माड नितु केंदी ये निकार है युविन्ना आयो थी इसके अध्यक शोते थे पिधार मंत्री राष्टी ये विकास परिशत का गठन हुआ राष्टी ये विकास परिशत का गठन हुआ 16-22 को के धार मंत्री इसके अध्यक्ष होते थे ये युजना आयोगद्वारा सामाजिक विम्राजनेतिक विद्धेशों को दियान में रखकर 5-20 वर्सों पे लिए बनाई जाती है ये ये विजना का अनुमोजन राष्टी ये विकास परिशत द्वारा होता था देश में पिथम परिशी ये विजना हैरोड डोमर हैरोड डोमन मोडल पर आधार थी भारत में गरीवी का आकलन पर्याप मात्रा में उपरिजा उप्यो 500 केलोरी बहुजन प्राप्त करने में आसमरत को यह मांदन रियुजना आयुक द्वारा निदारित किया गया था निरधेणों की संक्या में उत्तर विदेश कर इस्थान सबसे उपर वहीं निर्वाता है उडिशा मामली में सर्वोच इस्थान पर था चलिए हम बात करते हैं नई आर्थिक नीति के बारे में नई आर्थिक नीति आर्थिक सुधार से सम्बंदित है जिसका उद्देश उत्पादिकता दित्ता में सुधार नई तक्नीक की आत्म साथ करना तथा समग रोप से चमता के फूर्णता फेव को एक राष्टिया विहान कर रोप देना नई आतिक सुधार की रोप रिखा सरफ थम राजीव गांधी की प्रिधानमंती काल में 1985 में बनाई गई और शुरूम की गई नई आतिक सुधार की दूसरी लहर पीवी नर्सिंगह राओ की सरकार के काल में 1991 में आई नई आतिक सुधार नीती 1991 को शुरूम करने का प्रमोक के कारण, खाडी यूद ततना भारत के भुकतां संतुलन की समस्या थी नई आतिक नीती तीन प्रमोक आयाम थे इसमें निजी करण, उदारी करण और विस व्यापी करण नई आतिक नीती सन 1991 के मुख चेत थे राजकोसिय नीती, मौद रेक नीती, मौल नेधारन नीती, विदेश नीती, अदोगिक नीती, देशी बिनिवे नीती, व्यापार नीती और चारुजनिक छेत नीती राजकोसिये नीती 1991 किता है मुख चार कदम उठाए गए सार्वजनिक पहला सार्वजनिक वेकु सक्ती सनेत्मित करना दूसरा था कर एवं कर बिन राजस को बढ़ाना तीसरा था केंद था राजसरकारों पर राजकोसिये नुफसासन लागू करना चोत्रा था अनुदान राजसरी में कटोती करना मौद्री नीती 1991 किता है इर्फिती कारी दबावों के लिए पिती बंधात्मक उपाय किये गए उद्धोग नीती 1991 किया दिन तीन उपाय लागू को लागू किया गया था में थे 18 उद्धेगों की सूची को छोड़ अन सभी उद्धेगों के लिए लाइसेंस अटा दिये गये थे एन आर्टीप कंपनियों को विनियोग हेतु MRTPI आयो आबो से मुक्त कर दिया था तीसरा था सार्विन चेत के लिए आरक्षित किरियाओं का दायरा सीमित कर दिया गया तथा उप्स चेत्रों में निजी चेत की अनुमती दी गई विदेशी नीती बिनियोग नीती उननी से कानवे किता है जिन सुधारों को लक्षबद किया गया था वेतिने में बहुत से उद्देवों में इंक्याओं कि तीसाद विदेशी हिस्सा पूंजी के स्वामित की सीमा तक पित्यक्षि विदेशी विनियोष की सुद्दा स्विकिती दी गई दूसरा था ने नि उच पराध्मिक्ता वाली उद्देवों में तकनीती तकनीकी संधियों के लिए सुता सुई पित्पित्पितार करेगी व्यापार नीती उन्नीस सो एकानवे किता है आरत्य विवस्ता के अंतराश्टिये एकिकरण को फुन्नत करने ही तूं उद्देव को प्राक्त अत्य वा आविवेकपूर सरक्षण धीरे दीरे समाप्त करने की दिशा में एकदम उठाए गये सार्व जलिक 6 संबंधी नीती 1991 किता है उद्देवों में कार को सलतार तथा बाजार नुशासन लाने के लिए जिन उपायों को लागू किया गया विथी आरक्षिक उद्देवों क संख्या गाटा कर आठ कर दी गए बरतमान में के वलती जीन उद्देवों के पुनर उद्दान का कार उद्दोगेक एवं बित्तिये पुने निर्माण बोड को सौप दिया गया सारवजिनिक उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् नहीं आर्थिक सुदार नहीं नहीं आर्थिक सुदार नहीं से आगे बढ़ते हुए अब काफी खुली उदार वैस्वी कित हो जुकी थी इस समय नहीं उद्धोग जीती के तहित आरक्षिक उद्धोगों की संख्यातीन थी कौरकों से परमाडू उर्जा रेल परिवान और परमाडू उर्जा की अनुसूची में निर्जिस्ट खनिस्ट नौ मई 2001 को मंत्री मंडल लिये नेडर केंसा सरकार ने सुरक्षा उत्पादर के छेतर में निजी छेत के प्रवेश की अनुमती पिदान कर दी जिसके लिए कंपनी को रक्षा मंत्राले में लैसेंस लेना सौपिती सद निर्याद मूलक एकाईयों में एक सौपिती सद विदेशी पूझी नेवेश की अनुमती दी गई वीनेवेश या अपनेवेश कारत उद्वों में सरकारी भागेदारी घटाना सन 1996 में वीनेवेश उद्व मुद्दे पर समीक्षा सुजहावत थभी के वीनेवेश कमीशन का गठन वीनेवेश कमीशन के पहले अध्यक्षते जेवी रामकिष्ण उद्वों की कादू की करन तक्निकी विकास के बैडाम सरूप फिर भावित होने वाली तथा बंद की जाने वाली रूप्र उद्वों के काईयों के विस्थापित स्रेमकों की स स्थापना के लिए सन 1992 इस भी महराष्टिय नभी कर्णिदी की स्थापना नवरतन कंप जैसी कंपनियां जो बिस इस तरिये कंपनियों के रूम में ओभर रही थी तथा जैसे सरकार ने प्रुटसायत करने के उद्देश से उन स्वायतता विदान की ऐसी कुल 20 कंपनिया की प एवं रोजगार से जनकारी दिशावी विकास्त था देश में से गरीवी का उन्हुलन करना था अब यहीं बात पर लेते हैं उद्दोगिक चित और वी निवेश विदेशी निवेश की सीमा 2000 सार्वजनेक बैंकिंग चित में 4930 नीजी बैंकिंग चित में में 100 नागरी कुढ़े में 100 और वीमाचित में 100 कोईलाचित में 100 भारतिय विवस्ता की बात कर लेते भारतिय विवस्ता थे ताइस पर ऐसी विवेश्ता से जिसमें वेक्तियों, वित्तिये संस्थाओं, बैंकों और दोगी कम्पनियों तथा सरकार द्वारा वित्ति की मांग उत्तिये इसकी पूर्टी की जाती है भारतिये वित्ता को दो पक्च होते हैं, पहला पक्च मांग दूसरा पूर्टी मांग पक्ष का पितिनित वेटि गत नेवेशक और दोगेक तथा ब्यापारिक कंपनियां सरकार आधी करते ही जब कि पूर्थी पक्ष का पितिनित बैंक वीमा कंपनियां मेचूरत अन वित्री ये संत्याय सलस्थाओं करती है भारतिये वित्विवस्ता को दो भागों में बाटा गया भारतिये मुद्रा वाजार भारतिये पूजी वाजार भारतिये मुद्रा वाजार को तीर भागों में बाटा गया आसंगट चेत, संगट चेत और बैंकिंग चेत तथा मुद्रा वाजार का वाजार आसंगट चेत के इंतगर देशी बैंकर, साहुकार, महाजन, आधी, परमपरा का सुरोज आते हैं गिरामीड तथा किरसी साथ में अभी इसकी महती बूम क्या होती है संगटत चित की बात करन तो भारतिय रिजब बैंक सेश सलस्था थी इसमें इसके अतरिक सारोजनेक चित के बैंक, निजी चित के बैंक, विदेशी बैंक तथा अनवित्तिय सलस्था याती है भारतिय रजब बैंक देश में मौत्रिक गतिविदियों के नेमन का नेत्र करता है भारतिय रजब बैंक के दो पिकार के कार है पहला सामन केंद्रिय बैंक कार दूसरा विकास समंदी और पिवरतन कार समान ता केंधीय बैंकिंग कार के जाते हैं करेंसी नोटों का निम्लिकार किया जाते हैं सरकारी भी बैंकर का काम के बैंक का कम साटी नेंत्र करना विकास समंदी इवंग विवर्टनक थाочему दीछ कितीव अन्धात्मक नेतन बच्चतों को बैंक, बैंकों बाँ अन्वित्तिय संस्थाओं के माद्यम से वत्पाधन के लिए उपलब्द कराना, तीसरा है लोगों में बैंकिंग की आदत बढ़ाने के उद्देश से सन 1964 इस्वी में भारतिय यूनिट ट्रेश्ट की स्थापन पूर जिम्मेदारी है, इसी उद्देश के सन 1963 में किलसी पुनरवित दिकास निगम की स्थापना की गई थी, भारतिय रेज़े बैंक द्वारा साख पन्नेंतन जिम्दत तरीकों से किया जाता है, बैंक दरनेती द्वारा, खुले वाजार की प्तिरियाओं द्वारा, बैं अत्मक साब नेतर नीती से और नेतिक विभाव की द्रश्टी से, मुद्रा वाजार काउख वाजार की पिसेश पेकार की पिति गूती वाजार है, ये पिति गूती कॉल मुद्रा, अलपावधी के बिल, 182 दिन के टेजरी बिल, जमा परवार पत और बेभारिक पत, डी एप एचाई अर्थाट डिसकाउंट एडवांस फाइनेंस हाउस ऑफ इंडिया लिमिटेड मुद्रा बाजार एक विशिष्ट संथा है संथा है जिसकी स्थापना सन 1988 में किये इसका प्वार बेंगों तथा वित्थिय संस्थाओं की कटोथी और पर कटोथी यह आवस्रतां को पूरा करना है मुद्रा बाजार के उपक्रण उपलत कराना है इसकी स्थापना सन 1992 में हुई फ्रे पूजी बाजार मुद्रा बाजार से इस बात से बिनना है मुद्रा बाजार इस बित्रीये विवस्था के बाजार में मत्यम, दीकार के कोशों। का आधानपिदान किया जाता है है भारतिय पूजी बाजार को मोटे तोर पर दो भागों में बाटा जाता है कौनकों से यह है ग्ल्ट एज़ ग्ल्ट बाजार और उद्धोगी किती बूती बाजार ग्ल्ट एज़ द्वाजार में रिजर्बैंक के मात्यम से सरकारी और अर्ध सरकारी पिती बूतियों का ग्रेवित्दतर पिया जाता है गिल्ट एल्ड वाज्यार में सर्कारी और अर्द सर्कारी पिती भूथियों का मूल इस्ति रगता और इश्चित की अन्पिती भूथियों के समान इनमें आज रेविक्रा लही हुए अजिस ठांट में लेइस थाफित होने वाले या पहले से कि इस्थाफित उद्धोगी कुक्रमों के सिया डिवेंचर का प्रेविक्रा किया जाता है यदि पूझी वाजार में निजी निगम छेट की नए अंसों डिवेंचरों सरकारी कंपनीयों की प्रात्मिक तापिती भूती यह नई पिती भूती तता साल्जिन छेट के ब्रांड बंडों कि निगमों नर्गमों का क्रेविक्रा किया जाता है तो ऐसे वाजार को प्रात में पूझी वाजार खेजाते हैं तो दिए पूझी वाजार की अंतरगत स्टॉक एक्चेंज में होने वाले क्रेविक्रा तथा गिल्ड गिल्ड वाजार में होने वाले क्रेविक्रा रहा थी भारतिय पूजी बाजार में पूजी के सरोत अंस पूजी ग्रहण पत इसके अतरिक सरोत के रूप में जे सज्था है जो गित्तिय मद्द्रस्ट की गूम करने बाती है जैसे मर्चेंट बैंक, मेर्चुरल फंड, लीजिंग कंपरियां जो के बाद पूजी कंपरियां यूटी आई अर्थि भारतिय यूनिट ट्रस्ट भारत की सबसे मेर्चुरल फंड संस्ता है इस्टॉक एक ऐसी व्यवस्ता का बाजार है जिसका छोटे निवेश तक निवेश कर सक द्धा यहीं बात कर लेते हैं हम लो कि पिछले सब्दा बनि तो म्हाय जिस सामान भ्याज पर रिजर्ब्बेंक द्वारा की वाडिनिट बैंक को पैसा उधार दिया जाता है उसे इसकी मातयं से म्हार्व सायवार्व credit control किया जाता है पर है रिपो दर रिपो दर अल्प कालिक आवसकताओं की पूरती है तु जिस ब्याज़ दर पर commercial bank reserve bank को नगद rate प्राप्त करते हैं रिजर बैंक से इसे रिपो रिपो दर करते हैं रिवर्स रिपूर्ट दर्फ अल्प कालिक अवदी के लिए रेजर्ब बैंक द्वारा कॉमर्शियल बैंकों से चिस ब्याज पर नगदी प्राप्त की जाती है रिवर्स रिपूर्ट दर्फ कहलाता है साओधी जमाओं पर दी जाने वाली ब्याज की दर्फ को जमादर कहते हैं नगद आरक्चित अनपाथ CRR किसी वर्डिजिक बैंक में पुल जमारासी का वैपिती सत्थ जिसे रिजर्ब बैंक के पास अनिवार रूप से जमा करना पड़ता है नगद आरक्चित अनपाथ कहलाता है CRR इसकी दर जितनी उची होती है बैंक की साथ सेजन चमता उतनी कम होती है बैधानिक तरलता अनपाथ की बात करने तो SLR किसी भी बाडिजिक बैंक में पुल जमारासी का वैपाब जो नगद शोड़ वा विदेशी मुद्राव की रूप है उसे अपने पास अनिवार रूप से रखना पड़ता है बैधानिक तरलता अनपाथ कहलाता है बैंकों को वित्तुवी ये संकट का सामना करने तो या बैंकों रिजर बैंक द्वारा एसी विवस्ता की जबता है प्रिम लेंडिंग रेट कर्यादार के अब कर लेटा प्रियूनभ ल içल्ए उस्ते प्रिटल खने की स्थापना टवी 12 अप्रेल 1988 को आर्थिक उधारण उधारी करण की नीती के अंतरवल पूजी बाजार में निवेशकों की रूची बढ़ाने तथा उनके हितों की रक्षा के उद्दे से की गई थी 30 जनवरी 1992 को एक अध्यादिश के द्वारा इसे बैदाने की दर्जा विप्यदान किया कर दिया है सेवी अधिनियम को संसोदित कर 30 जनवरी 1992 को सेवी मेच कल खंड यह हो इस्टॉप मार्केट के इंडियंतर के अधिकार दिये गए सेवी के अध्यक्ष पत पर सामन का कारिका सेवी के अधिक्ष का किन्तु अधिक्तम आयू 65 बर्स तक है कोई ब्यक्ति इस पर पर रह सकता है सेवी का प्यबंद 600 द्वारा किया जाता है इसमें चेयर्मेन होता है यह जो कैन्द सरकाद द्वारा नामित होता है 1988 में सेवी की प्यारंबिक पूजी साथ दसम लोग 5 करोड रुपे थी जो प्यवर्तक कंपिनियों द्वारा दीगरी थी इसी रास्ति के ब्याच की आयल सेवी के दिन पिती दिन के काल संबन होते थे भारतिये पूजी बाजार को वी नेमित करने की बैदान एक सकतिया अब एक ब्राधानों के अनसाल जब किसी भी सेअर वाजार स्टॉप एक्चेंज को मानता फिदान करने का अधिकार सेवी को है सेवी को है सेवी के लिए 25 करोड रुपे तक जुर्वाना सेवी द्वारा किया जा सकता है इसी द्वेक में लगू निवेसिकों के साथ धोका रुपे तिती दिन की दर से 1 करोड रुपे जुर्वाना आरुपित कंडे का प्राधार वी सेवी को है यह तो अधमात करते हैं भारत के पिर्मुक्ष सेयर वाजारों को देखते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं राश्टीय सेयर वाजार नेशनल स्टॉप एक्चेंग एन एन ऐसी भी बूला जाता है ऐसे एन ऐसी राश्टीय सेयर वाजार की स्थापना की संसुत्ती 1991 में फेरवानी संती ने की थी 1992 में सरकार ने भारतिय उद्दोगविक विकास बैंक को इस वाजार की स्थापना का कार सौपा IDVI जाने की भारतिय और दोगविकास बैंक की राश्टीय सेयर वाजार का मुख विवर्दक है राश्टीय सेयर वाजार की प्यारम में अधिकित पूंजी थी 25 क्रूर रुपे इसका मुक्षाल है मुंबई में थी बढ़ लिए अब बात करते हैं गॉंबे श्टॉक एक्च मुंबई की नाम से की गई थी जिसे 2002 में बदल कर मुंबे स्टॉक्स एक्चेंज कर दिया गया उनिस अगस्त 2005 से वी एसी एक पब्लिक लिमिंट कंपिटी में रूप आंतित हो गई इसमें बरत्मान में 4800 से भी अधिक भारतिये कंपिनियां पंजी करतें फिर ओबर दी का अपना नवंबर 1912 में मुंबई में की गई भारति में सरप्रिथम ओनलाइन टेरिंग सुग्दा संपन कंप्यूटराइट एक्चेंज नेस्टेफ के आधार पर की गई OTCI मतलब ओवर्ट दी काउंटर एक्चेंज और इंडिया के आधार में उन कंपिनियों को सुची बाद दिखिया जाता है इनकी पूंजी का इस्तर 30 लाख रुपे से 25 लाख रुपे से 25 करोण रुपे है इसका पहला संगेट सेरवाजार बस 1602 में एमस्टर्डम नीदरलेंड विस्तागत किया गया था इस्टॉक से एक्चेंज में 90 तीशत तक विदेशी निवेज के इनपती है इनमें विदेशी पिदेशी निवेज किया दिखितम 26 से 27 संस्तागत विदेशी निवेज हो सकता है निवार्ड स्टॉक एक्चेंज में सूची बत भारत की आठ कंपनिया थी डॉक्टर रेडी लेवर्टीज एश्टी एपसी आई सी आई सी आई सी आई बैंक संट्यम कंप्यूटर विदेशी संचार निगम लेप्टर विएशनल विप्रो टाटा मोर्ड अब यहीं बात कर ले देंगे अपनों विशके पिसंदे सेयर वाजारों की पिर मुख सेयर मूल सुचका है, इस सेयर मूल सुचका है हो गया, स्टॉक एक्चन हो गया, डो जोन्स डो जोन्स निवार्ग, निक्की टोक्यो, मिढक्स हेंगफर्ट हॉंग सैंग्शंग होंग सिमिक्स स्टेप्स टाइम्स सिंगापुर कॉस्पी कोरिया सैट थाइलेंड तेन ताइवान संहाइ कौम चेन नास्दाद यूएसे एस एंड़ी कनाड़ा बोब वेस्पा राइल मेबटल इटली आईपी सी मेच्छो जकार्टा कंपोजिट इंडोनेशिया के एल एसी कंपोजिट मलेशिया सेवल कंपोजिट दच्छिड कुरिया एफ्टी एसी हंडेड लंदन के आगे बात करते हैं भारतिये कंपनिया अधिनियंग के अंसों में निगरानी का अधिकाद होता है इस पतारी कद्धित की पूंजी अंस पूही यह सेयर कहलाती है सियर होलडरों की स्टोक पर कोई कमाई कुर लावन्स कहते हैं भारत के प्रमोग सेयर मुल सूचकांग को की बात करें तो भी एस बीयसी सेंड्यक्स यह मुंबई स्टोक सेक्षिंट सम्वेदी सेयर शुचकांग है यह 30 प्रमुक शेयरों का पिती निदित करता है इसका आधार बर्स था 1978-89 फ्रे वीएसी यह मुंबई इस्टॉक से चेंग का 200 सेयरों का पिती निदित करता है इसका आधार बर्स सुचकांग काई डॉलर मूल सुचकांग डॉल एक्स कहलाता है एनसी 50 राष्टी श्टॉक एक्चेंज दिल्ली से सम्मधित सुचकांग का नाम बदल कर एक सेटी रखा गया बात करते हैं भारतिय वित्विवस्ता ते जुड़े कुछ महत्तपूर तत तो भारत में वित्विवस्त एक अप्रेल से 31 मार्श देख होता है रेजर पैंग की स्थापना एक अप्रेल 1935 को पांच करोड़ रुपे की अधी करत फूजी से कुई थी एक जनुर्णंचास को इसका राष्टी एक रोण गुए तो यहां दो बाते हैं याद रखिए एक अप्रेल 1935 को इस्थापना भूई रहजैर बैंक की और राष्टी का अधीक कभूए रेजर बैंक का अथे एक जन्मरी कुए निस i चास्ट पी बेंक का भारत केंदिय करता है इसके अतरिक्त समस्त करेंसी नोटों का लेखनों निर्गम ब्रेजर बेंक करता है मुद्रा की देसमला पेडाली के साथ पिछले नया पैसा एक अप्रेल 1967 से पैसा हो गया उन रूप से पहला भारतिये बैंक पंजाब नेस्ब बैंक था इसकी स्थापना 1894 में की गई आठ चेत्रिये बैंकों का राष्टी इकल इस्टेट और बैंक की साहिक दर्जा दिया गया बर्तमान में इस्टेट बैंक इंडिया की छे साहिक बैंक है जो कि 17 जलाई 1970 को 14 बड़ी प्यवक्शाइग बैंकों तत्हां 15 अपरेद 186 अन्य सूचित अनु सूचित बैंकों का राष्टी इकल किया गया था इस सबसे पहले याद रखिए इस सबसे बड़ा है जो कुल जमा का लगबग 29 पिती सब्सक्राइब का इस सबसे बड़ा है जो कुल जमा का लगबग 29 पिती सब्सक्राइब करने अंतर करता है वड़ी बैंकों का स्विच्छिप सेवाने में देउजना को लागू करने वाला सार्विजनिक चित का बैंक पंजाब नेशनल बैंक था इसने यह यह जिना एक नवह पर 2000 को लागू की थी अब कहते हैं पहले चरण में राष्टी एकद बैंक होगी जो राष्टी एकद गए था पहले चरण में उनिस उनस्तर में उने देखते हैं बैंक ऑफ इंडिया युनियन बैंक ऑफ इंडिया बैंक ऑफ बढ़ोदा बैंक ऑफ महराष्ट सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया केनेरा बैंक सेंडिकेट बैंक युनाइटिड कमर्सियल बैंक पंजाब नेशनल बैंक इंडियन बैंक इं दूसरा चैनम में हुए था छे बैंकों का उनिस स्वस्ती में इसमें सामिल थी आंद्रा बैंक कार्पोरेशन बैंक न्यू बैंक ऑफ इंडिया और येंट्रल बैंक ऑफ कॉमर्स पंजाब तथा सिंध बैंक और वजिया बैंक ते अब बात करते हैं देश में पहला मुबाइ रोपे की लागत में से एक मोबाइल बैंड में की गई थी इस्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा देश का पहला तेरता एटीम कोची में नौ परवड़ी 2004 को लोच किया गया था यहें एटीम केरला सिपिंग एंड इनलेंड नेवीगेशन कोर्पेशन के जंकार नामक इ एस्टेमर और खूलं और ब्रिपीन के वीज चलता है बैकंग कंपनी से वेंक के रू में बैंकर कोलेंग द्रूह प्हला बैंक को महिंद्र और रायनो कंपथा कि ना कि रिष्करोंं 시청 है specific मैं नई व्यक्ति कर दुखिए परेएंगष में इसका मुख्यावाद में भारत नीजे में मात होता तीन एस कारी भंव्याद है था राज करद संतियां उती है जो गिराम इस तरवर कार करती है फितम गिरामीड इस्तर की बेंग की बात करें तो दो अक्टोबर 1975 हो ये सिक्किम और गुवा को छोड़कर देश के सभी राज्यों में चेत्रिय गिरामीड बेंग कारगत है बैंकिंग फिडाली की पूरनर शर्रचना के संबंद में सुजाओ दैने के लिए 1991 में नरसिंबं सम्ति की कगठन किया गया था तो याद रखे नरसिंबं सम्ति का संबंद काई से था बैंकों के बैंक्वी पेडाली की फुर्नाइक से लिचनाग से संबंद राष्टिय किर्सी तर्था गिर्मामीड विकास में नावाड देश में किर्सी एवं गिरामीड विकास ही तू उपलब देकराने बारिस जीज संस्ता है बरतमार में 2010 में नावाड की चुकता हो जी दो हजार करो रुपे जिसमें पत्तर दिसमलाओ पांट की दीसात से जारी तर्विय की थी माइक्रो फाइनेंस की बढ़ती हुई मांग येवं उपयोगता को देखते हुए इसके बेने में विकास के लिए राष्टिय विकास में नावाड का नियामक निकाय बनाने का सरका पार विचार करें इसके लिए दाव माइक्रो फाइनेंसियल सेक्टर बिल 2007 लोगसवा में दो बीस मार्च 2007 को पिस्तत किया गया था इस बिरेख में माइक्रो फाइनेंस डव्लम्मेंट एंट एक्क्वेटी फंड नाम से एक कोस के सेजन का प्राव दोने भूमी विकास बैंक मूलता देविक का लिंसा को प्लक बताती है भूमी विकास बैंक का आरंब भूमी बंदक बैंक के रूम में 1929 में हुआ था भारतिय उद्धोगी विकास बैंक की स्थापना एक फरबड़ी 1964 को की गई इसने अपना कार एक जुलाई 1966 से किया यूटी आ गया बैंक का नाव 30 जुलाई 2007 से प्रभावी किया गया अपनेजी चेत्र के बैंकों की बात करते हैं पंजीकरत कार्या लाक विस्थापनावर्श तो इंडस इंडवेंक फूरे में 2 अपरेल 1994 में गिलोगल ट्रस्ट बैंक सिखंद्राबाद में पंजीकरत कार्या लाक जे 269 1994 ICC ICI Bank बढ़ोदा 75 1994 UTI Bank एहंदाबाद 2894 टाइमस Bank हरीदाबाद 26 चार 95 सिचूरियन Bank पढ़जी 1395 बैंकों पंजाब चंडीगर 5 चार 95 LTFC Bank मुंबई 595 IDBI Bank इन दौर 2895 डवलमेंट केट बैंक लिमेटेट मुंबई 31 मार्च पंजाब आगे दिखते है आर आई आर बी आई अर्थाद भारतिय उद्धोगी पुनर्म निर्माड बैंक की स्कापना आज स्वस्त उद्धिविक एकाई होगी पुनर्म निर्माड क उद्धिश में 20 मार्च 1985 में की गई थी भारतिय यूनिट ट्रस्ट एक फरवरी 1964 को संसधी अधिनियम से इस्थाबित किया गया भारतिय यूनिट ट्रस्ट अब अपने फ्रीवर्तित स्वरूप में नेजी छेत की कंपनी हो गया है यूटियाई सेकम में कर दिया गया था यूटियाई के सुध्य परीसमपति मोल आधारीं सभी योजिनाओं को इटीयाई सेकट के अधिन रखा गया था तथा इस इसकी परिशमपतियों का PRYCALन अधीकाव भारतिये जीबन वीमानिंग मारतिये स्टेट बैंक बैंको बढ़ोद्रा पंजाब नेशनल बैंक को दिया गया था इन चारों बैंकों ने सरकाल को पूरा भूल चुका कर यूटी आई सेकंड के प्रिभंधन के साथ इसका स्वामित भी हासिल कर लिये इन चारों की हिस्सेदारी 25-25-35 भारतिय जीवन बीवा निगम का मुठ्याल है मुंबई में इसके साथ जोनोट कार्याल है और 106 कार्याल है इसकी स्थापना 1956 में हुई भारतिय साधारन बीवा निगम की स्थापना 1912 में हुई 17 मार्च 1907 को सरकार ने कंपनी अधिनियम सन 1956 की भारतिय जीवन निवेश बैंक लेमिटिट की स्थापना की बरतमान में इसकी पूझी सबसे पहले बात करते हैं इंपिरियल बैंक अपर इंडिया तो इसकी स्थापना हुई 1929 में भारतिय रेजम बैंक इसका मुक्ष्याल है मुंबई में इसकी स्थापना हुई 1 अपरेल 1935 में भारतिय उद्धोगी निगम तो इसकी स्थापना 1948 में भारतिय उद्धोगी करेड़ बार निभीस निगम जनवरी 1955 भारतिय श्टेट में एक जुलाई 1955 में इसकी स्थापना भारतिय यूनिट ट्रस्ट इसका मुख्याल है मुंबई में है इसकी स्थापना हुई एक फरवरी 1964 किरसी इवं गिरामीड विकास हितुराष्टी बैंक नावार इसकी स्थापना हुई 12 जुलाई 1982 भारतिय उद्दोगी कुनार नेर्मार बैंक इसकी स्थापना हुई 20 मार्च उननिस सो पचासी भारतिय लगवू उद्देव विकास बैंक इसका मुख्याल है लगनाव में इसकी स्थापना हुई अफरेल 1990 आयाद निर्याद आयाद बैंक एक जनबर इननीस सो ब्यासी राष्टी यावास बैंक जुलाई उननीस सो पचासी चित्रिय गर्मार ग्रामीड बैंक दो अक्टूबर 1975 भारतिय जीवन वीमा इसका मुख्याला है मुबई में सिंटमबर 1956 में इसकी स्थापना भारतिय साध साधरन भीमालेगों एक नबंबर 1932 में राष्टिय किर्षी तथा ग्रामीड विकास बैंक नावाड इसकी जुलाई इसकी स्थापना बारे जुलाई 1982 टिय फुक्रिषी ग्रामीड विकास हितु राष्टिय बैंक इसकी स्थापना भी बारे जुलाई 1982 कर कि प्यकार त्य अप्त्यक्षकर की जगए अब विक्री कर तटकर उध्वात कर सीमसुल्ग कर आते थे इसमें लेकिन अब जीज़टी आ गया है तब से इन्हें आप्त्यक्षकरों की जगए किन सरकार द्वार लगाये जाने वाले कर थे आयकर निगम कर संपत्ती पर कर उत्त्रादिकार कर धन कर वफार कर सीमसुल्ग किरसी धन पर बखकर राज सरकार द्वार लगाये जाते थे बहुराजस किरसी आय पर कर किरसी जोद कर विक्री कर राज जोथ पादन सुल्ग मनुर की पिराप्ति सीमा सुलकों से होती थी शीमा सुलक से प्राप्त राजस का भटवारा राज्यों को नहीं करना है करभ दाचे में सुझा नहीं आ रही अगर्सट उनीश वा इकानवे में हो तो पूछ सकता है चलिया सम्ती का समंध किस से साथ तो याद रखी कर ढाचे में सुधार से संपने वह यह आई अगर तो 1991 पर चोटे व्यापारियों के लिए एक मुस्त आयकर युजना की से फारिश चलिया सम्ती ने की थी चलिया सम्ती ने गयर किसकों को 25,000 रोपे से अदिक की बार से किर्शी आय पर आयकर लगाने की संसुधी की थी भारत में पिती भूती मुद्रण एवं सिकों का उत्पादन तो इंडिया से कॉर्टिक पेस नास एक रोड इस्तित भारतिय पिती भूती मुद्राड मुद्राडल है मैं डाक समधी लेकर समख गरी डाक एवं डाक विवन टिक्टों अधालते एवं गयर अधालती रिष्टाम्पों बैंकों की चेक ब्राणों राष्टिय वचत पत्रों पोश्टल ओर पास्पोर्ट इसमें सेकोर्टी पैंटिंग पेस हिद्राबाद की स्थावना दच्छेट राज्यों की डाक लेकर समख लेकर समखरी की मांगों को कूरा करने वा पूरे देश की कैंदरी ऊत्पात शुल्क इस्टाम की मांग को पूरा करने के लिए 282 में की गई थी ताकि भार कि प्ति भीपति बुद्रां ले नासिक रोड की उत्पादन की हनुमति की जा सके करेंसी नोट टेश नासिक महराज नासिक रोड इस तरफ करेंसी नोट फेश में दस पचास सो पांसो हजार दो जार अब तो जैसे पता है आपको हजार रुपे का नोट बंद हो गया अब दो हजार का गया तो प्रेंक नोट चापती है उनकी पूर्ती करती है बैंक नोट फेस देवास मंद्देश में देवास में इसके बैंक नोट फेस 20 रुपे 50 रुपे 100 रुपे के और उच्च मूल बार के नोट चाथती है बैंक नोट फेस का स्याही का कारखाना पिती पूती पत्तों को स्याही का निर्वार भी करता है साहवनी पर्ष्य मंगाल मैसूर करनाटक कि भारती रेजब बैंक बैंक नोट मुद्रन लिमिटेड दो नए इबम अत्यादवनिक करेंसी नोट पेस मैसूर करनाटक सालवनी पर्ष्य मंगाल में स्थाप्त किये यहां आरवियाई के नेंतर में करेंसी नोट चापे जाते है साहवनी पर्ष्य मंगाल और मैसूर करनाटक चलिए बात करते हैं लोग सिकॉर्टी पेपर मिल होसंगाबाद मत्रीज में डेंक और करेंसी नोट कागज तथा नॉन यूडिसियल इस्टाम पेपर की चपाई में फेव होने वाले कागज का उत्पादन करने के लिए सिकॉर्टी पेपर में होसंगाबाद में उनीस सरसाट सब्भात करते हैं टकसाल सिकों का उतपादन करने था सोने और चांडी की परक करने एवं तबंगोंइघ करने क्लिए बहाधर सरकार की और से चार टकसाल है मुंबई कोलकाता हैधराबाद 9 excrept मुंबई फैराबाद कोलकाता की टकसाले कापी समय पहले करमसा 18.30 1950 में इसたいद्ध की गरी जब कि 919 की तकसाल 1989 में सबसा की गरी मुंबई यह यह था कोलकाती की टकसालों में सिख्य के अप destroying किया जाते के जाते झाल झाल चलिए तो हम किरसी देखते हैं अर्थ व्यूस्ता में किरसी जैसा कि आपको पता है किरसी भारती अर्थ पस्ता गमेर उतन्ड है तथा जैसांख्या का बावन पित्ती सद्वाग अजीब का के लिए एक किरसी बने बड़ा है निजी छेत का सबसे बड़ा बेवसा है किरसी है अब आपको या इन आकड़े पुराने हो चुके हैं तो कुई मतलब भी नहीं है ठीक जो नए क्राइट अपिस आये उसी में नए आकड़े देख लेंगे लोग जो काम के फॉइंट है उन्हें देख ले थे जन्वरी 2004 में राष्टी एकिसान आयू का गठन बता जिसके पि किसी अनुदान और उत्पादन कास्त गारी सुदाहर के अंतरगत मुक्तीन पिकार के उपाय थे लगान का नेवन कास्त अदिकार किस रख्चा कास्त कारों को भूमी का मल गाड़ अति अधिकार देना किसी पहना ? किसी प्रूम्रागटन के अंतरगत मुक्त के दूपाय की गए जोतों की सीमाबंदी जोतों की चकற बनी भारत में जोतों की संत्रा सीमान थे पिकारगी है एक हेक्टर से कम छितफल वाले जोत सीमान जोत कहलाते है एक से चार हेक्टर वाली जोत लगु जोत कहलाती है चार हेक्टर से बड़े छितफल वाले जोत कहलाते है भारत में सबसे पहले 1920 में बड़ोदा में चदवन्दी लाग हुआ, हरत क्रांदी के प्यारम में हरित क्रांदी का प्यारम तीसरी पच्चपस ही उजना हुआ, हरत क्रांदी का सरवादिक सकारात में प्रवाव गेहूं परपड़ा जिसकी पैदागार 535 की बिद्दी हुई किर्सी बित के गयर संस्ता के सरोतों में महाजंत, साहुका, समंदी या रिस्तिदार, व्यापारिक, जमीदार अडियल होते हैं सहकारी साथ संगटन का प्यारम सरव पिताम 1904 में हुआ, प्रात्मिक सहकारी समितियाल कालिं रेड उपलग्द कराती है यहीं किर्सी बोड कुथात बोड को देख लिए टी बोड, इसकी इस्थापना टेक अप्रेल 1905 को वही थी, खुलगाता में इसका मुख्याल है, तमाकु बोड, एक जनवर 1906 में इसकी इस्थापना ही, गॉन्टूर में इसका मुख्याल है, मसाला बोड, 26 फरबर 1908 कोची में हैंसका, COPY BORD بैंगलोर में है, रवर्ड BORD, KutTAYA में है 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 इसका मुख्याल है, व्यापार BORD, 5 मार्च 89 गुई, राष्टि ए डेरी, विकास BORD, 1965 में, आनन्द में है इसका मुख्याल है, एक फसल के बूल हो गए तो जो करेंट आपड़े आए होगे या हम लोग देख लेंगे हांगी करेंट पीस में क्या क्या रहा है ठीक है फिर बात करते हैं उद्धियोगों की आजादी के बाद भारत में उद्धोगिक नीती सब्मंदी पिस्ताव उन्नी सौर्टालीस में पारित किया ग बारत में उद्धोगिक नीती पुनाहा उन्ईसวpper मिलाएगी जैसे सार्व नेrin चेत कविस्तार सेहकारी चेत कविकार तथा नेगी हीकादीकारों पर आधिकारों पर नियंतर जैसे उद्देश सामल किये गए सन 1948 में उद्दोविक नीती में उद्दोविक नीती में उद्दोविक नीती आर्थिर संगभात की दाढ़ना से पेरित थी तथा इसमें किरसी पर आधारित उद्दोविक नीती की ते गोशना 24 जुलाई joins 1991 में कि जिसमें ब्यापक और उद्दोविक नीती में 18 प्रमुक उद्दोविक झोड़क अन्य समय उद्धोगों को लाइसेंस से मुक्त कर दिया गया बाद में 13 और उद्धोगों को लाइसेंस की आवस्त्ता से मुक्त कर दिया गया जिससे लाइसेंस की अवस्ता से एक तो उद्धों की संख्या वरतमार में गटकर पांच रहे गी थी नई उद्धों की नीती में निजी करण येवं उदारी करण पर मुक्ता सार्वजनेक उद्ध्यम वैसे उद्ध्यम में जिसका संचालन नेंतर सरकार द्वार किया जाता है अपरेल 2010 में नौरत अंदर या फ्राफ कंपनियों की कुल संख्या 20 तफ़त 1967 में मूलता नौ कंपनियों के लिए स्रेजर किया गया था लैसेंस की आपसकता से मुक्तुद्देव एलखुआ लिखत प्रयों का आस्मन इसके सरा इनसे सरा बनना तमाकु के सिगार सिंगरेट शिगरेट बीनिर में तमाकु की अन्नेविकल एलेक्टोनिक एरोस्पेस तथा रक्षा उपकर सभी पिकार कि डिटोनेट टिटोनेट फियूज, सेप्टी फियूज, गन पाउडर, नाइट्रोर, सेलिलियूज, तथा मार्चे सैथ, उद्द्वविक विस्पोर्टक, खतरनाक रसाएं, बात कर लेते हैं, नव रतना, नव रतन का दरजा प्राप्ष कम्पनियों के बारे में, स्थाफ नमर्स, मुक्ष्या ले छी, भारतीय है वेएवी एलेक्टिकल्स लिम एटिडेल, उननीस सोसटथ में, नईदिलियूज, भारतीय पेट्dıॉलियम कॉर्पूलियम nodig, मुंपई में, हिंदुस्तान पेटॉलियम कॉर्पूलियम कॉर्पूलियम नीस सेधर मुंपई में, मु зд faktiskt, सैथे भारतीय तिलनि नई दिल्ली तेल एबं प्राक्तिक गेस नेगम इसकी स्थाफनाँ 1956 देहराधून में इसका मुख्याल है राष्टिय ताप बिद्दो नेगम एंटीपीसी 1975 में इसकी स्थाफनाँ नई दिल्ली में भार्तिय ताप बिद्दो नेगम इसकी स्थाफनाँ नेगम इसका मुख्याल है पावर्ब थाइनेंस कोर्पोरेशन पी-एम-सी उनीससजसी मेंकी स्थाफनाँ नई दिल्ली में इसका मुख्याल है पावर्ब राष्टिय खनेजबिकास निगम एंडल मींद्दीसी 1950 में इसकी स्थाफनाँ थाफनाँ हैदराबद में इसका मुख्याल है वंद्सका हैचाई पावर ग्रेड कॉर्पोरेशंट स्वर एंडिया उननीघर यंडिया इसकी स्थापनाँ 1961 मुंबई में इसका मुख्या लाए Chicago inala a 1970 25 इसकी स्थापनाली औल्काथा में मुख्या ले जाच्च ग्र suppressmed never 1982 में इसका इसको स्थापनार वाएल इंडिया लिमिटिट उदि एक 1969 में से कंपनियों से कंपनियों को ज़्यादा प्रिशास में और वित्तिय सहायता मिलती है यह कंपनिया सरकार की अनुपति के बगए देश में अभी देश में सायुक्तुद्यम लगा सकती है और उनमें अपनी नेटवर्ट के 15% तक निवेश कर सकती है सार्विजरी चत्की कंपनियों के लिए महारतन का दर्जा कसेजन का डेड़ा केंद्रिय मंती मंदल है 21 दिसंबर 2009 की बैठक में गिया था अभी बता दें 2019 की भारत में 10 महारतन कंपनिया हैं कौन-कौन सी है भारत थेबरी भारत हैवी एलेक्टिक लिमिटेड भारत पेटॉलियम कोर्पोरेशन लिमिटेड कौल इंडिया लिमिटेड गेल लिमिटेड इंदुस्तान पेटॉलियम कोर्पोरेशन लिमिटेड इंडिया वायल कोर्पोरेशन लिमिटेड एंटी पीसी लिमिटेड तेल और फ्राक्तिक गैस नेगब लिमिटेड, पावर ग्रेड कॉर्पोरेशन आफ इंडिया लिमिटेड और स्टील अथोर्टी आफ इंडिया लिमिटेड यानि की दस से याद रखना महारतन कंपनिया आथे गणना दोजार पाच के अमसादिश में कि सभी पुराने आप रहे हैं कोई मतलब के नहीं है आगे बात करते हैं लगू कुटीर विशेश ध्यान 1977 की उद्दोगित नीथी में दिया जया जिला उद्देव को कि स्थापना 1977 में की गई खिर लगू उद्देव को बित्विदान करने के उद्देश से 1990 में सिडवी अर्थाथ भारतिय लगू उद्देव विकास्क बैंकी स्थापना की गई आविद हुसैन समती लगू दोगम सुधार से संब्द थी लगू उद्देव वैसे उद्देव होते हैं जिसमें अधिक से अधिक एक करोर रोपे का निवेस हुआ हो भारतिय उद्दोग वित्त नेगम आई एंफ सी आई की स्थापना सम्मिधान के विशेश अधिनियम एद्वारा एक जुलाई उनिस्सो औरतारीस को की गई आईसी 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 आई अर्था भारतिय उद्दोग वित्त साख एवं निवेस नेगम लिमिटेड क्रिश्थापना सम्मिधान निस्सो पच्छपन इसमें भारतिय कंपनिय अधिनियम के अंतर उत्की गई थी आईसी आईसी आई का कारें निजी छेत में इस्तापित होने वाले उद्दोग की स्थापना का विकास तथा आधोनी की करण में सहायत अकरना है वो दोगी वित्त के छेत में भारतियों दोगी विकास बैंक का इस्तान सबसे हुँचा है बात करते हैं मिलों व्यापार के ब दसावादिसद दोनों व्यापक परिवर्तर हुए दोनों में सुतत्ता के बाद विदेशी व्यापार की अंतरमुखी नीतियों को अपनाए गया और आयात फित्ती स्थापन की नीति इसका आधाय बनी व्यापार उदारी करण के 80 के दसक्त में से आरभ हुआ तथा 90 के दसक् करन देखर एवं विश्व व्यापी करानी की व्यापक नीति बनी आरभ है एक बरसों में भारत के निर्याद व्यापार में जूठ चाए सूतीवस्त कृस्ती वाउस से संबद्ध्य वस्तूओं की बढता थी आयात में बीनिर्मिश वस्तूओं का अधेग मात था देरे दे कि यह सभी पुराने आगणे बाप कर लेते हैं व्यापर संगठन व्यापरिक संगठनों के बारे में अंतराथ की मुद्रा को इसकी स्थापना हुई 27 दिसम्बर 1945 को वेटन बोट संभिलन के निर्ड़य की आधार पर किया गया था इसका इसका कार एक मार्च 1947 से शुरू हुआ आईये में का इसमें मार्च 2010 के दसीज में उक्वल 186 राश्य दस्ते नभीन तम सदस्त देशों की बात करें को संभू है और अभी 2019 अभी नीश की बात के लिए 2019 भी तो 189 देश है इसका हेड़ क्वार्टर है याद रखिए वसेंट्रें डीसी में आई में का ठीक है अब करी में का कार सदस्त राश्टों की मंद्ध वित्तिय और और अर्थिक सहीव को बढ़ावा देना है ता विस्व्यापार का संदलन विश्तार करना है फिर आई 1445 में हुई है माल अभी बता दें 2019 की संख्या कितनी है इसमें मेंबर्स सदस्थोंगी तो 189 है 189 189 ठीक है आई वी आरडी को यह अनना संस्थाओं के साथ मिलकर विस्वेक वर्ल्ड वेक के नाम से पुकारा जाता है इनर्शन स्थाओं में अंतराष्टिय वित्तिनेगं अंतराष्टिय विकास संग तथा बहुँ पक्षिय बीनिवियो गारंटी अभी करण है इसका उद्देश विस्थे उद्देश से चरजर्वी अत्रवस्था का त्यारंबीक फुनननिर्माण तथा अल्विक्स देशों के विकास में युगदान देना है इस समय यह सदत देशों में पूंजी नेविस में सहाय था तथा अंतराष्टिय वियापार की दीड का दिन शंतुलंग विकास को रुत्साहत करने में लगा गेट फिसल्ग और वियापार पर सामान समयोता 30 अक्टूबर 1947 को हुगा तथा एक जन्वरी 1948 से लागवा गेट के वो सिधानते समान फिसल्ग नीद की नीदी फरीडाम स्वरूफ तितीवंद को हटाना गथम वियापारी बाद विवात को का लोगतानतिक तरीकर से निप्टारा करना भार्य कि दिसम्बर उन्नीशन फंचान्व को गेट का स्अस्थित समाप्ट कर धिया गया और एक जन्मरी 1995 दब्लू ती ओर्थाथ की विस्वयापार संगतल नर गारेबू आओ näले लिए इसका गेट का स्थान ले लिए डबू टो नर दीकीざ इसमें 2019 की बात करूं तो इसमें कितने सदस हैं 164 मेंबर है 2019 करेंट में भारत भी इसका सदस है मंत्री इस तरह सम्मिलें WTO की सर्वुरसंता है सभी सदस देशों के मंत्री इसके सदस से इस सदस्ता की पिदेग दो बर संपें कमसे कम एक वैठाध अवस्थ होगी आयात निर्यात के लिवित्व्य विस्ता हेतु भारत में सिखर संस्ता निरयात आयात बैंक की स्थापना इ सब्सक्राइब कर लिए अब बात कर लेते हैं मत्मून सब आर्थिक सब्दावलियों की बानियों के राश्टी ए इंकम नेशनल इंकम यह किसी अवधी विस्तिस में देश की सीमा के अंदर उत्पर्ण सवस्त्वर्स्तु तथा सेवाओं का मौंद्रिक मूल की वह मात्राएं जो दो बार गिने बिना मापी जाती है साड़धार्ण कीमत पर सुद्ध राश्टी उत्पात को राश्टी ए आय कहा जाता है इसे निम्न सूथ से फरीकल्पित कलित किया जा सकता है राश्टी आय सुद्ध राश्टी उत्पात NPP बाजार मूल पर सुद्ध राश्टी उत वराबर बाजार मूल पर संगल भर बुद्पात GDP ॐख समझ्त अंदिम बस्तुओं तथा सेवाओं का खुल बाजार या मौंद्रिक मूल उस देश्क का सकल घरल उत्पात कहा जाता है फिर है सकल राष्टी उत्पात NGMP इसका पेवग भी राष्टी है आय ले खंकन में किया जाता है सकल घरल उत्पात में सेज़ी वहे आय घराठी जाए तो सर जिव लिवाधक कि यह देश को होई n किंद्व होने वाली किंद्व बेज़ों जोड दिजाए तो सकल राष्टी उत्पात कि ःड़े बात में gonna rake बाजाता है रासी घटा नेने उपरां के उपरां सुद्ध राष्टिये उत्पात ग्यात किया जा सकता है गरीबी की बात करेक्ट वोवर्टी सावानता नियुंतम सामाजी जीवन इस्तर से नीची की दसा है एवजिन आयक के दारा गठित टास्क फोर्स और मिनिमम नीड्स एंट एफेक्टिब कन्यम्शन डिमांड रोपोर्ट के अन्सार ग्रामीड चित्रों में 2400 कैलोरी तता सहरी चित्रों में 200 कैलोरी कपियों पिती व्यक्ति सिक्कंखक उपियों इस्तर किस्ति करीब ही यहीं बात कर ले ? मतंुन संपियों के बारे दूए? स्वामी नातन सम्ति जन संख्या नेती से संबन देथे स्वामी नातन सम्ति किस से संबन देथे जन संख्या नेती से जान की रबन सम्ति तो याद रखे पिती भूती गोटाला से संबन देथे दात वाला सम्ति दातवाला सम्ती ए बेरोजगारी के अन्वान से संब्दिती, रेकी सम्ती ए आपित्यक्षकर से संब्दिती, सरकारी सम्ती का संब्द है केंदराज संब्द से, गोस्वामी सम्ती और दोगे कुरोगृता से संब्दिते, महाल लोविस सम्ती राष्टियाय से संब्दिते, रं चलेया सम्ती कर सुधार मुसल्वानों की सामाजिक पार्थिक वस्चठ्षडिक इस्थितिर कातेर से संब्दें सुरेश तेंदुलकर सम्दीं गरीवी से संब्दें S. तारापोर सम्दी रुपे की पूजी खातेव परभरतनीयता से संब्दें आविद हुसेन सम्दीं लगूददेव डॉक्टर कीर्ती एस फारिद सम्ति एक पेटॉलियम वत्पातों की मुल फिडाली पर सुजाव से सम्मोधित बी-एएस व्यास सम्ति किर्थी एवं गिरामीड साख विस्ताज से सम्मोधित महाजन सम्ति चीन युद्द्दियोंग से सम्मोधित अंगला सब्द है मिस्षित अर्थवस्ता निक्स्ट एकॉनुमी ऐसी अर्थवस्ता जिसमें डिजी चता सरकारी दोनों चित्रों का सहिस अस्थ तो फ्रेबूम अरत्वश्ता में भूम किस्तिती उस समय कही जाती है जब आर्थिक क्रियाओं का तेजी से विस्तार होता है य आग में विद्धी के परिडाम सरू किसी उत्यों बिसिसमें भी बूम किस्तिती उत्पन हो सकती है बजट किसी संथा या सरकार की एकवर्ष के अनुमानित आय का लेखा जो का बजट कहलाता है सरकार का बजट अब केवल आय बैका वितरन मात ही नहीं होता अबितु यह सरक था के घिर्या खलापों एपटनी यह आदू निकाल में सामाजिक वार्तिक वर्यवर्ठन का साध biography बह Llumya बफर स्टhat्र है बफर श्टॉक आपाथ इस्तिति में किसी वस्तू की कमी को पूरा करने के लिए बस्तू का इस्टॉक ते यार नाँ बफर स्टॉक कहलाता तेजर और मंदडिया यह इस्टॉक्स एक्ष्चेंज के सब्द में जो बैक्ती स्टॉक्स की कीमतें बढ़ाना चाहता है तेजडिया कहलाता है जो व्यक्तिष्टोक की कीमते गिराना की आसा करके किसी बस्तू को भविसमें देने का बायदग करके बैचता है वह मंदडिया कहँ लाता है क्रेटा बाजार जब अब किसी बस्तू की मँख कम तथा पूर्टी अधिक होती है तो बिकरिता तकी तुला में करेता वेतर इस्तिती में होता है ऐसे वाज़ार को क्रेटा वाज़ार कहते हैं कुछ ब्रेजलों कंपणिया पेरह अपनी प्रया अपनी पुंजी का विस्तार करने के लिए नए सेया तथा डेमेंचर जारी करती है, कम्पनी के उपको सेया जारी करके उणजी जुटाने में तीन महाय से भी अधिक समय लगता है, इस समय उदी में अपना काम जारी रखने के लिए, ती लिए कंबनिया बैंकों से अंत्रे मबदी के लिए रिड प्राप्त कर लेती है इस पिकार के रिड़ों को ब्रिजलों कहें दें कि फिलोटिंग और करेंसी किसी मुद्रा की बीनि में दर को सुतंत चोड़ देना ताकि मांग और पूर्थी की दसाओं के आधार पर वह अपना नया मूल स्वेंता करें सकें आउमूलन यदि किसी मुद्रा का भी निवाए मूल अन्न मुद्राओं की तुला में जानमूचकर कम किया कर दिया जाता है तो उसे उस मुद्रा का अमूलन कहते हैं यह अमूलन परिस्तियों के अमसार सरकार स्वें करती है बी मुद्री कर जब काला धन बढ़ जाता है और पूर करने के लिए बी मुद्रीकड की बिधी अपना ही जाती है इसके अंपर के सरकात पुरानी मुद्रा को समाप्त कर देती है और नई मुद्रा चालू कर देती है जिसके पास काला धन होता है वह उसके बदले में नई मुद्रा लेने का साहस नहीं जुटा पाते और काला जब बाजार में मुद्रा की कमी के कारण कीमते गिर जाती है उत्पादन ब्यापार गिर जाता है तो भी रोज़ारी बढ़ती है वह वस्ता मुद्रा संपचन कहलाती है प्रहीनाज प्रवंधन जब सरकार का बज़त गहाटे का होता है अर्थात आयकम होती है और वैय अधिक होता है और बैय के इस अधिक को केंद्रिये बैंक से रिड़ लेकर अथवा अतिरिक्त पत्त मुद्रा निर्ग में निर्ग में कर पूरा किया जाता है तो यह विवस्ता गहाटे की विद्विव अन्थवा हीनाड प्रिबंधन कहलाती है। सीमित मातरा में ही से ओचित माना जाता है। हीनाड प्रिबंधन को इश्थाइन नीदी बना लेने के परड़ा अच्छे नहीं होती है। ये State Duty किसी वेक्ती की मित्थी विजश्चा दों उसकी संपत्ती के हस्तांतर के समय जोकर उस संपत्ती पर लगाया जाता है उसे user STATE Duty कहते हैं sesleri सवर्ड मान जब किसी देश की फिदा मुद्रा सवर्ड में फरी वरत्सील होती है अथasures मुद्रा का मूल सोहने में मापा जाता है तो इस मुद्रा विवस्ता को स्वड मान कहते हैं एक किसी देश में स्वड मान नहीं है मुद्रा स्पीती इंफलेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् मुद्रा इस्पिती को आर्थाई दर पर नियनतित करने के लिए मुद्रा पूर्ती कमी का पेव उप किया जा सकता है तरह रिसेशन, रिसेशन वे दात पर मंदी के वध्सा से जब बस्तूवों की पूर्ती की तुला में मांग कम हो तो रिसेशन की इस्तिती इत्वन होती है ऐसी इस्तिती में दनाने के कारण लोगों की कहर आ कब हो जाती है और कुटफाते पस्तु हैं अनादिक रह जाती है इससे उप्र देव को बंद करने की फिक्रिया पराव होती है बेरोजगारी बढ़ जाती है फ्रेक फ्राइमरी गोल्ड चौवीश केरेट के सुद्ध सोने को प्राइमरी गोल्ड कहते है इस्टैक फ्लेसं यह आयत प्वश्था कि यसी इस्तिति है जिसमें मुद्रा इस्पिती के साथ साथ बंदी की स्तिती होती है टेरिप किसी देश द्वारा आयातों पर लगाए ग साथिंगों मुद्रा इस्तिती की दर गढ़ने लगती है कीमतों में गrialवत आती है तथा रोषिवारी पर ही प्रिभाख करता है यह ईस्तिति मुद्राइवरी इस्तिती के स Leader कहला आती इस इस्तिति में मूल इस तरहिए तथा पी यह सामान भूल से ऊपर रहता है तरह एक्टिफ शेयर वैसे चिनका क्रया विक्राइड ने में दूप से पिदिद्र शेयर वाजार में होता है एक्टिफ शेयर कहते कहला थे है राइड शेयर किसी कमपणी द्वाराचारी नए शेयर पो गर्रुट करने का पहला कारण उनको Shit रप्त होता है उसे राइट शेर कहा जाता है जब किसी कंपानी द्वारा अपने अरजित लावों में से रखे नए रिजर्व को शेयर के रूम में बर्द माच्राख बाठ दिया जाता है तो इसे 1 बॉन्डस ह्याता पूर्वाधिकार सेयर जैसे सेयर को पूरवादिकार सेयर कहा जाता है जिनका सामनता दो पूरवादिकार राप्त होता है कंपनी द्वारा सरपिथम इसका इनको लावांस का बुक्तान किया जाता है तद्धा लावांस की दर निश्चित होती है यदि भविस में कंपनी का समापन होता है तो ल करने का दिखार होता है त्रैक कंटे कंटे रीयर सेर तो इस सेडी में उन सीरों को सममलित किया जाता है जो बाजार के रूप से अलग दिसा में चलते हैं अरथा बाजार में सेरों के भाव में बिद्धि हो रही है तो इन सेयरों के भाव कम हो जाते हैं और यदि भाव का रूप ग्रावट का है तो इन सेयरों का मूल बढ़ जाता है फ्रे डिफेंसिव सेयर जिन सेयरों के मूल में भारी उताव चड़ाव नहीं होते हैं उनको डिफेंसिव सेयर कहा जाता है इन सेयरों पर बरत्मा लाव त प्योग सेयर वाजार की तेजी या मंदी के रूप का पता लगाने के लिए किया जाता है इसकी गड़ना के लिए एक दिन में चिन सेयरों के मूल बढ़ते हैं उनकी संख्या में उन सेयरों को भाग दिया जाता है जिनके मूल उस दिन गिरेज होते हैं यदि इंडेक्स एक से या देख होता है तो बाजार में तेजी का रूप होता है और इंडेक्स एक से कम होता है तो बाजार में मंदी का रूप होता है बिलो आउट जब कोई अपना नया इसूर जारी करती है और उसका सब सबसे क्रिप्सम पहले ही दें पूरा होकर बंद हो जाता है तो उसे बिलो बिलो आउट या आउट ओप बिलो कहा जाता है फिर इंसाइडर ट्रेडिंग यही एक अवैदकार है जब उनको ब्यक्तिवों दोदर भारी मात्रा में सेरों का क्रे विक्रे करके लाब कमाया जाता है जिनके पास कंपनियों की गुप्त सूचना है रहती है तो इस पिकार के सेरों के क्रे विक्रे को इंसाइडर केस टेडिंग में कि अंतरगा सेयर सर्टिफिकेट तथा नगत धन रासी का लेंदेन अंगली समायोजन तीथी से पहली ही हो जाना चाहिए हूँ जब दलालों के सभी केस टेडिंग के लेंदेन का देनों का समायोजन हो जाता है तो इसका समायोजन तीथी कहा जाती है परफू यह 14 दिन से अधेक नहीं हो सकती है करवट टेडिक जब सीयर बाजार की निर्दारिक टेडिक समय के बाद पहले से अलग से सौधी किये जाते हैं तो इनका करव टेडिक कहा जाता है इनको एक भी सौधी दलालों की द्वारा किये जाते हैं परन्तु इनका वेधानिक नहीं उता, वेधानिक नहीं माला जाता है। इस विकार के किये गए सोधों का भिवराट, शियर वाजार में ओपलब्द नहीं रहता, वरतमान में ऐसे भी द्वारा पिती बन देते, इस्टेक उन वैक्तियों को कहते हैं जो नई कप्पणियों के इस वह में भारी मत्रा में सेरों के आवेदन पत्त फेरित करते हैं को यह असा रहती है कि जब कुछ वैक्तियों को सेर नहीं मिलेंगे तो वे इन सेरों को बड़े मूल पर खड़ितने को त्यार हो जाएंगे यह वैक्ति के वल आवेदन पत्त की रासी फेसित करते हैं तत्त सेय आवंटित होती ही पैस देते हैं अधिल्य वैं पर बदला है जब कोई दलाल भविष्ट सौद लिया सोदा करता है परंत भविष्ट की तिति परसोदा पूरा ना करें आखें लिए खिसककता रहता है तो क्या जिए उसे जो चार्ड देना पडरता है उसे बदला कहा जाता है मंदड मांद्ड आ सेयर,जिन सेयरो की मत में बहुत अधिक परिवर्तन होते हैं सेयर कहा कीमत में परिवर्तन को इसी परिवर्तन सेता है अधिक तमूल नियुद तमूल अप्सक्रेशिसी कप्पणी चुकता का फैलोटिंगs वह 오का चुक किया जाता है तथा इसमें उन शेयरों के नंबर लिए रहते हैं जिनके लिए यह जारी किया जाता है उसमें सेयर मुक्तान की गई धन्राशी का विवरन होता है वियर डिवेंचर एशा डिवेंचर जिसका हस्तान्तरण केवल सुपोब्दगी के द्वारा हो जाता है उनको डिवेंचर कहा जाता है कम्पणी के रेजिस्टर मेंें इनका कोई लेखा जुका नहीं हुताacio है डेवेंचर के साथ लगे कूपन को फिस्तुत करने का व्याज तथा डेवेंचर को फिस्तुत करने का मूल्धन का बुखतान पिस्तुत करता को प्राप्त हो जाता है जो खाने तथा चोरी हो जाने पर इस पिकार के डेवेंचर के पूर जोकेम होते हैं बंधक डेवेंचर इस चल प्रभाव दूसरा निश्चित प्रभाव किस्तिती में किसी निश्चित संपत्ति पर प्रभाव नहीं होता किवल कंपणी के समापर किस्तिती में इन डेवेंचरों को भुपतान में फ्रादमयक्ता मिल जाती है और निश्चित प्रभाव किस्तिती में डेवेंचरों का क कंपनी की किसी निष्ड़े संपत्ती में फ्रिभाव होता है ऐसी कंपणी को कंपनी ना तुभेश सकती है और नहीं हर्स्तानतीरत कर सकती है फिरे परवेटन सील देवेंचर यह बेरेड़ पत होते हैं जिनके धार्कों को कंपणी यह विकल्प के अदर रेट पद्ध कोल कमपनी के शेयर में बदल परवां सकते स्रमन के समय की तैक आधि परन्तु यह सरते कमपनी में अलग हो सकती है, हंग अप जब किसी सेयर का भाव किसी निवेसक त्वारा क्या किये गए भाव में से काफी नीचे चला जाता है तब ऐसे इस्तिती में अधिक घाटा उठाकर सेयर बैचने के वदले यह निवेसक भविस में उसके भाव बढ़ने की आसा में अपनी सेयरों को रखे रहे तो ऐ परक्रय विक्रय के अनेक स्टॉप ऑडर होने लगते हैं इन ओडर के कारण पुनहा बाजार में दबाव बनता है उसका पुनहा आडल मिलने लगते हैं तो इस वितिती को विश्णों वालिक बालिंग कहा जाता है ग्रे मार्केट यह अनाधिकत बाजार होता है जहां नई तता अभी शेर वाजार में सूची बद्र ना वी पिति भूतियों का प्रेमियम प्रलेदें होता है एसोधे भी अनादी कृत होते हैं इन सौधों का शेर वाजार कर सरक्षन नहीं होता है ट्रेडिंग लाट, सेरों की नियुनतम संख्या है, जहां गुड़ा को ट्रेडिंग लाट कहा जाता है, जिसमें सेर वाजारों में एक बार में बेंचा या विक्रा किया जा सकता है, सामनता 10 रुपे मूल वाले सेर की नियुनतम संख्या पच्छा से 100 मिरदारित की जाती है, जब कि 100 रुपे मून लबाले शेयरों के संक्या 5 या 10 ने रहाइप की जाती है फिर है साइट सेलिंग जब किसी दलाद द्वारा इतने सेयरों की बिक्री की जाती है जितना उसके पास सेयर नहीं होते है तो इसे साइट सेलिंग कहा जाता है अनुबन पूरा करने के लिए दलाद द्वारा निलामी में सेयर क्रे कि यह जाते है फे पी & अनुकात किसी कंपनी के पिती सेयर के वाजात भाव में पिती तियरार में भाग देकर पी अनपात ग्यात किया जा सकता है तब बात कर लेते हैं नई आतिल सुधार नीती से सम्मंदित कुछ महत्पूर सब्दा वली निजी करण सारुजनिक चित में पुजी या पिवंदन या दोनों में निजी चित की बहावीदारी बढ़ाना अत्वा उन्हें निजी चित को सौफ देना निजी करण कहलाता है उदारी करण सरकारी नेंतन को सित्थिल या समाप्त करने की क्रिया विदी है इसके अंतगत निजी करण भी सामेदे फ्रे विस्व्यापी करण किसी अर्दविवस्ता को विष अर्दविवस्ता से जोढने की करिया की क्रिया ही विष व्याप्य करण है। ऐसा करने से उप्त छित में निजीर कार्ग विधुशंता तथा बाहरी तक्निकी गयार करत हुदें। यह पर बिसक सरकारी शेत्रों में सरकारी इसेदारी को कम करना ही विनेवेस कहलाती है अब बात करते हैं बिवित तक्रों के बारे में विस्वयंग के ताज़ा आकडों के शंण वर्च nat Cr сек Light सtechale फ़िष्टी से भाहरिभी अर्त्व्ष्टा हो गई पहले स्थान पर और अमेर्ट का दूसरी पर जापन थी लेकिन अब बात करें 2019 के आकड़ों के अंसार बात करें तो भारत की यह दूस्ता साथवी नंबर पर 2.7 दो दसमलाव साथ ट्लियन डॉलर आपको बता दें पहले नंबर पर USA है दूसरे पर चाइना तीसरे पर जापन चौतरे पर जर् और इंडिया है चाफ़ी नंबर पर जाद रखना विय्च वेक की हाली की रिपोर्ट क नहीं कि और GDP के आदार पर bueno इन दूसरे नमबर करें चाहे कुण भारत दूसरे नमबर करें याद रखना है विश्ध कर लेढ ए चीम भारत दूसरे नमबर कर combine नारत में सरवाट दूथ ऑद्थादन होता है अंघर प्रदीश में मैं ब्थासर न्वाल्त में तुमाता त्वाधन करने बाला विश्क का तीसरा बड़ा रास्त हैDIO सब्से बड़ा उत्पादक वभोगता दोनी चीन है जल की उत्पादन में भारत विश्व में पहला इस्थान है इस्थान गुलूर्ष आमेरिका के सब भाइरत का भयापार अधिकानस बाहएरत के पक्ष में था, clos 44 में मुंबई के आर्टो द्योगपतियुंद्वारा फिस्तूत योजणा को बंबे योजणा कहते हैं, 1947 में भंबे योजणा, った इस यादर हिके तृण्टे, के चलिय संथी करवटवारे से संब्दी थी केंद को सरवादिक नेवल राजस की प्राप्ती सीमा सोल्क से होती थी कहले अब निगम से होती है भारत में पहला जल्विद्धो सक्ती गिरे 1897 में दार्जिलिंग में प्राम हुआ भारत में मनी ओर्डर फिरडाली की सुर्वाज सब्सक्राइब भारत में पहला डाप टिकेट 1872 में प्रार हुआ कि देव का दर्जा देने वाला प्रिथम राज महराथ था उनीस संताब्बे विस वेंग के अंसार भारत की प्तिव्यक्तिया है यह पुराने है इसका कोई फट्सन का सब्सन्द जादा उत्वादक भारत म एक पस्वू और राण ने दिया वो गोंगता की बच्चत सिद्धान अलपीन मार्शल दिया केंदिये एक मार्ट फेउक्साला नागपुर में ने देश का पितम सूती पुद्देव 1818 में कोलका का दूसरा कोजची की नानवाई 1803 में बंबई में उस्तापित किया गिसका सर्वाद में सर्वादिक सहकारी संस्ताय भारत में भारत में आसंगट्री चेत संगट्री चेत की वज़ाए अधिक रोजिगार का सेजन कर रहे हैं भारत में कुल तेलहन उत्पादन में मुंखरी का हिस्सा सर्वादिक है भारत में सरवादी नगरी करन गुजरात राज में है एसी आई विकास बैंक की स्थाथ नहीं सो च्छाश्च में हुई मुख्याले मनीला में है वा physician की जाती है तो उसे मुद्रा कहा जाता है केंद्रिय बैंक को सिली जानेवाली ब्याद दर को बैंकदर कहा जाता है आंतरफ्ट ये ब्यापार में अन्कूल संतुलन की स्थितिति वाली उद्रा जिसको उद्राइस के सील क्टवल मुद्रा का जाता है। साट मुद्रा को यह शित मुद्रा भी का जाता है। भारत में पाई जाने वाली बेरोजगारी को सरचनातमग बेरोजगारी कहते हैं। अर्थवथा की कीमतों का ओसत इसतर सामानि कीमत इसतर कहलाता है। आय में बदलाओ कि फल्खुरूप उपयोग उपवोग बदलाओ उपवोग की सीमांत प्रवित्ती कहलाती है विदेशी मुद्रा के व्ता देशी मुद्रा की इमत विदेशी बीनवाई की दर कहलाती है किसी देश का आयात और निर्यात से संब्ध वक्ता से ब्यापा से इस क करों की दर्बें बिद्धी होती है जबकि पितिकामी करव विविश्थामने आयवड़ने के साथ कर्व की दर्व में कमी होती है रोजगार गारण्टी योजना जो ऑव एण सी एंपी फिर्बूंग गटक है तरफम 1992-30 में महराश्ण परफोेंगे इसमें समय्दाना में दिए गए काम की अधिकार, रोजगार के सभकर किया गहा है स्वेध क्राहंती दुगद वुत फाथन से संब्धित थी पीली क्राहंती तेल अतिटी संब्धित рук स्वेत करांती को और तेजगती देने के लिए ओपरेशन फिलेड पारम किया गया इसके सुथदार थे डॉक्टर बर्गीज कुरियर इसका आपकरम का विस्स का सबसे बड़ा समनवी समनवी डेरी विकास का रिक्रम जैसे में राष्टिय विकास बोड ने प्यारम किया विस्मेदूर पादन में भारत का इस्थार पहला तो सहीं पर अज अमेरिका द्वा दूसरा था ओपरेशन फ्लेड के वाइडाम सरूप देश में नीली करांती का संबन मत से संबन दिट था कि अधिक है एसी बित्व्यवस्ता है जिसमें सरकारी व्याय से अधिक हो तथा सेश घाटे को पूरा करने के लिए सामार्णता मुद्रा शापे जाते हुँते घाटे की बित्व्यवस्ता कहला दिया ठीक है हाँ हाँ है बारत में परेयरतन विकास निगम की स्थाबना एक स्थारविजय में चेत के ईपकरम के रूम में एक अक्टूबर उननी सच्यासट में होई स्टार विर्ण ने चित के उक्रमों में उपनिवेस का दौर 1929 बाउन से प्यारम हुआ स्टार विजने को उक्रमों में अपने अपनिवेस से प्राप्त राजस के सुनिश्चित पेउग के लिए से एक अप्रेल दो हजार वाज को राष्टिये निवेस निदी की स्थापना की गए भारत में डीजल इंजर बनाने का पहला खाना 1932 में सतारन महराश्च में पूल अगया भारत में मोटर वाहनों वस्टरवादिक निरियाज जवाहल लाल नहरू बंदरगाय से किया जाता है अमेरिकी पत्तिका टाइम ने इन फोसेश टेक्नोलोजी के नारायन मूर्ति का नाम बिसके सीशर 25 व्यासाइकों में सामिल किया वर्स 1988 में नारायन मूर्ति द्वारा इन फोसेश कंपनी की स्थापना की गए अमेरिकी स्टॉक एक्चेंज नास दाल में सूची बंद होने देवाली फेहली कंपनी थी है वेटेन प्राचीन निवेस बैंक वेरिक्स फरवरी उन्नीस सो पंचान में में गोटाले के कारण देवालिया हो गया था भारत में अधिक साकाएं विदेशी बैंक की है ए एन जैंड जैंड ग्लेंड लेजबैंड राज सम्ती निक्रिसी जोतों पर कर लगाने की संस्तिफ की थी नावाइड की स्थापना छटभी पंच बरसी हो जना आपकिया उदी में की गई गयारवी पंच बरसी हो जना 2012 दोजार बारैट में लागु भी थी बारैट लिए 2016 से बाषा बारत में गरीबdi हटाओं कुनारा पांचवी पंच बरसी हो जना के अंतरगत दिया गया था खादि एवं ग्रामीड उद्होंाईओं की स्थापना दूसरी पंच बरसी हो जना वे उंतरगत की थे राष्टिये ग्रामीड विकासन स्थान हैदराबाद में इस्ते थे सुपर 301 अमेरिकी व्यापार कानून की धारा है जो उन्हें अपने आयात पर उच्छी सीमा सुल्क लगाने की सकती देता है किरलर राज की बाहर पहला पूर्ण साक्षर जिला वर्दमान वश्चे पंगाल है केलकर समिती की सिफारिस कूल द्यार में रखती हुए अपरेल 1987 में कोई नया च्छेत्य गिरामीड वेंक इस्ताबर नहीं किया गया प्रोफेसर ए एम खुसरो की अध्यक्षताब में 1989 में गटित किरसी साख समीच्छा समतीने चेत्रिये गरामीड वेंकों कोल के पिवर्दक वेंकों में बिलाय करने की संस्तुतित की थी बाहरतिये उद्दोगिक पुनेद निर्मार बेंकी स्थापना 1985 में की गई दोफेर का भोजन योजिना 1995 में सुरू की गई भारतिये लगू विकास बैंक का मुख्याल है लगनौ में है सेड़वी का याद रखना भारत में करमचारी राजवीमा ये उजना 1922 में परम की गई भारतिये बैंकों के विदेशियों में सर्वादिश संख्या यूगे में गोल्डन हैल हैंड सेट स्कीम स्वक्चिक सेवा निवित किसे संबन दे थी विसमें खनेज इसमें खनेज तेल का सबसे बड़ा उत्वादत अमेरिका में होता था 1934 भारती रजव बैंक अतिनियम के अमसार इसकी स्थापना हुई थी विसमें की विस्त की सबसे बड़ी रिफाइनेरी रेड रिफाइनेरी लिमिटर दच्छड अफीका में भारत में पहली रिफाइनेरी सिर्फपूर महराश्च में सब्सक्राइब की गई थी बाड़मेर में तेल के विसाल भंडार पाए गए राजिस्तान में ग्रामीर रोजगार गारंटी स्कीम दोप्रभवी 2006 को प्यारम की गई भारत में सेवा कर लगाने के लिए ठासीवा सम्मिधाद संसोधन किया गया 1963 में केंदिये राजस्पूर का विवाजन करके केंदिये उतफास सुईट एवं सीमा सुलपूर तथा केंदिये पित्यक्च वोड का गठन किया गया राष्टिये लेखा साम्षिकी को सुईद प सेवा कर एक जुलाई 2017 से लागू कर दिया गया आपके टेक्च कर विवस्ता है याद रखिए जियाश्टी कब से लागूगा एक जुलाई 2017 से आपके टेक्च करों की जगए है तो चलिए यह थी हमारी अर्थ विवस्ता ठीए